Hello everyone, welcome to study I Q. Study I Q के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा tripura राज्य के करंट अफेयर पूरे एक साल के, जनवरी से लेकर दिसंबर 2021। और अभी क्योंकि चार महीने इस साल के भी हो गए हैं 2022 के, तो 2022 के भी जो इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स हैं वो भी मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। तो इस वीडियो में आपको 16 महीने के करंट अफेयर मिलेंगे tripura के, यानी जनवरी 2021 से लेकर और 1 मई 2022 तक 16 मंथ्स के करंट अफेयर सिर्फ एक वीडियो में मिलेंगे tripura के। तो tripura में होने वाले जो भी exam होते हैं, जैसे tripura में जो पीसीएस का exam होता है, एसआई का exam होता है, स्केल ए से लेके स्केल डी तक जितने भी exam हैं tripura के, उनमें ये वीडियो आपकी काफ़ी हेल्प करेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इन्होंने नया टर्मिनल बिल्डिंग इनॉग्रेट किया महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट। ये कहाँ पर है? tripura में। महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर, ये जो एयरपोर्ट है ये अगारतला में है। सो आंसर है अगारतला। और अगारतला ये डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? ये है west Tripura district, west Tripura district. तो इसका आंसर है अगारतला। और ये जो नया टर्मिनल बना है ये 450 करोड़ रुपीस में बना है। तीस हज़ार स्क्वायर मीटर में ये फैला हुआ है, बहुत बड़ा टर्मिनल है ये। और यहाँ पर आईटी नेटवर्क इंटीग्रेटेड सिस्टम भी लगा हुआ है, ठीक है। तो ये जो टर्मिनल बनाया है ये एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने बनाया है और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन हैं मिस्टर संजीव कुमार। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी अभी पहली डायरेक्ट जन शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन ये चली अगारतला से जीरीबाम। तो आपको बताना है ये जो पहली जन शताब्दी ट्रेन चली है नॉर्थ ईस्ट में, इसने दो सिटीज़ को कनेक्ट किया, अगारतला और जीरीबाम। ये जीरीबाम कहाँ पर है? जीरीबाम जो है ये मणिपुर में है। जीरीबाम मणिपुर में है और इस ट्रेन का नाम है जीरीबाम अगारतला जन शताब्दी एक्सप्रेस। इतना ही नहीं, ये आसाम होकर जाती है, तो आसाम के भी कई शहर हैं जो इससे कनेक्ट होते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट हिस्टोरिक टाउन्स हैं जैसे बदरपुर, सिलचर, न्यू करीमगंज, धर्मनगर, अंबासा, इन सबको भी ये ट्रेन कनेक्टिविटी देती है। और शताब्दी और जन शताब्दी में क्या फ़र्क होता है? शताब्दी ट्रेन जो होती है वो एक लग्जरी ट्रेन होती है। जन शताब्दी जो है वो काफ़ी सस्ती होती है compare to a Shatabdi train. तो नॉर्थ ईस्ट में ये पहली जन शताब्दी एक्सप्रेस है और इस ट्रेन के चलने से मणिपुर और tripura के बीच में जो डिस्टेंस है वो हाफ हो जाएगा, यानी कि ट्रैवल जर्नी का जो टाइम है वो हाफ हो जाएगा। अंडरस्टूड?
अगर आप अगर आप tripura से मणिपुर जाते हैं तो 12 घंटे लगते हैं रोड से, लेकिन ये ट्रेन अप्रॉक्सीमेटली छः घंटे में आपको पहुंचा देगी और ये ट्रेन 300 किलोमीटर का जो डिस्टेंस है वो ट्रैवल करेगी। तो मणिपुर और tripura इनके फाइनल, इनिशियल और फाइनल डेस्टिनेशन होंगे और बीच में असम भी ये कनेक्ट करेगी। कौन सी स्कीम है जो प्रधानमंत्री मोदी ने tripura में लॉन्च की जिससे हम जो कोर डेवलपमेंट सेक्टर हैं विलेज लेवल पर, वहाँ पे बेंचमार्क स्टैंडर्ड्स को अचीव कर सकें? तो पीएम मोदी ने जो स्कीम लॉन्च की थी उसका नाम है मुख्यमंत्री tripura ग्राम समृद्धि योजना। तो आंसर है ऑप्शन ए। इसमें जो भी विलेज की प्रॉब्लम्स होती हैं जैसे electricity connection, all weather roads, functional toilets for every household, इन सब पे फोकस किया जाएगा। तो ये स्कीम पीएम मोदी ने लॉन्च की थी और ये tripura से लॉन्च की थी। तो आंसर है मुख्यमंत्री tripura ग्राम समृद्धि योजना। और प्रधानमंत्री मोदी ने प्रोजेक्ट मिशन 100 भी लॉन्च किया। ये विद्या ज्योति स्कूल्स के लिए किया था tripura में। तो इसमें जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है उसको इम्प्रूव किया जाएगा। याद रखिए 100 जो ऑलरेडी स्कूल्स हैं, हाई और हायर सेकेंडरी स्कूल्स tripura में, उनमें state of the art facilities और क्वालिटी एजुकेशन दी जाएगी और उनको विद्या ज्योति स्कूल्स में कन्वर्ट किया जाएगा। इससे 1.2 लाख स्टूडेंट्स को फ़ायदा होगा जो नर्सरी क्लास से लेकर और ट्वेल्थ क्लास तक पढ़ रहे हैं, और इसमें 500 करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। तो tripura में कितने विद्या ज्योति स्कूल्स बनेंगे? tripura में 100 जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, high and higher senior secondary school, उनको विद्या ज्योति स्कूल्स में कन्वर्ट किया जाएगा। This is also very important question. अभी अभी एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है tripura गवर्नमेंट के बीच में और निक्सी सीएससी यानी common services centre, data service centre के बीच में। एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड डेटा सेंटर बनेगा tripura में। तो आपको बताना है ये कहाँ पे बनेगा। याद रखिए ये बनेगा इंद्रनगर में। इंद्रनगर में निक्सी वर्ल्ड क्लास डेटा सेंटर बनेगा। और ये जो कॉमन सर्विस सेंटर होते हैं ये कौन से मिनिस्ट्री के अंडर आते हैं? ये मिनिस्ट्री है ministry of electronics and information technology. ये इंद्रनगर क्या है? ये हेडक्वार्टर है tripura का, जो आईटी भवन है उसका हेडक्वार्टर है इंद्रनगर, और ये वेस्ट tripura डिस्ट्रिक्ट में आता है, वेस्ट tripura डिस्ट्रिक्ट। इसमें जो खर्चा होगा वो लगभग 150 करोड़ रुपीस का होगा। अभी अभी tripura की कौन सी ट्राइबल कम्युनिटी है जिसको शेड्यूल्ड ट्राइब का स्टेटस दे दिया गया है? इसके लिए लोकसभा ने constitutional scheduled tribe order amendment bill pass किया।
ये है डारलोंग्स। इन्हें डारलोंग कम्युनिटी बोलते हैं और डारलोंग ग्यारह हज़ार लोग हैं ये tripura में और ये अब ऑफिशियली शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा इन्हें मिला है। पहले जो है डारलोंग वो कुकी ट्राइब में सब कैटेगरी के तौर पे शेड्यूल्ड में थे ट्राइब में, लेकिन अब अलग से इस कम्युनिटी को एक शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा मिल गया है। तो शेड्यूल्ड ट्राइब का जो दर्जा है उसको मिलने के फ़ायदे होते हैं, जैसे रिजर्वेशन मिल जाता है और भी जो दूसरे स्कीम्स होते हैं जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए होते हैं उनका बेनिफिट भी मिल जाता है। और डारलोंग वैसे तो छोटी कम्युनिटी है, सिर्फ ग्यारह हज़ार लोग हैं, लेकिन काफ़ी इन्फ्लुएंशियल हैं। अगर आप एजुकेशन सेक्टर में देखेंगे, पब्लिक सर्विस, म्यूजिक, आर्ट, इन सब में काफ़ी मायने रखता है ये समुदाय। इनफैक्ट डारलोंग कम्युनिटी के एक मेंबर हैं जिनका नाम है मिस्टर थांगा दारलोंग, और मिस्टर थांगा दारलोंग को अभी अभी पद्मश्री भी मिला था थोड़े समय पहले, राइट। तो ये आपको ध्यान रखना है। और tripura में लगभग 37 लाख जो लोग हैं 19 ट्राइबल कम्युनिटीज़ के हैं, राइट, 19। और इनमें जो कुकीज़ हैं इनके अंडर सब ट्राइब्स आते हैं, ऑलमोस्ट 17 से 18 सब ट्राइब्स आते हैं। तो डारलोंग जो है ये पहले कुकी की सब कैटेगरी में थे, लेकिन अब डारलोंग्स को एक स्पेशल अलग से शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा मिल गया है। और 37 जो लाख जो लोग हैं tripura में, उसमें 30% जो है वो ट्राइबल्स हैं, ठीक है, जिनमें से ज़्यादातर लोग उन एरियाज में रहते हैं जिन्हें Tripura tribal areas autonomous district council regulate करता है या उनकी जुरिस्डिक्शन में आते हैं, अंडरस्टूड। और ये tripura के 70% ज्योग्राफिकल एरिया में रहते हैं ट्राइबल्स। तो आंसर है डारलोंग। अभी अभी कौन सी स्कीम है जो tripura की गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है जिसमें जो टी गा, टी गार्डन वर्कर हैं, यानी चाय के बागानों में जो काम करने वाले लोग हैं, उन्हें सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाएगी। इससे फ़ायदा होगा सात हज़ार टी गार्डन वर्कर्स को। तो इसमें उन्हें हाउसिंग, रेशन, फाइनेंशियल सपोर्ट वगैरह भी दिया जाएगा, राइट। और tripura में आपको बता दूं 75% जो टी गार्डन वर्कर हैं वो वुमेन हैं। तो ये एक वुमेन एम्पावरमेंट एक तरह से स्कीम भी है। इसका नाम है मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प। तो आंसर है ऑप्शन ए, मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प। और tripura में ऑलमोस्ट 90 लाख किलोग्राम टी प्रोड्यूस की जाती है। 54 टी एस्टेट्स हैं tripura में और 21 टी प्रोसेसिंग फैक्ट्रीज हैं। तो यहाँ पे जो मेनली टी प्रोडक्शन होता है वो सैफाजला, उनाकोटी, ठीक है, नॉर्थ tripura और वेस्ट tripura में डिस्ट्रिक्ट में होता है।
अभी अभी हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह, उन्होंने नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी का जो परमानेंट कैंपस है उसकी नींव रखी, उसका फाउंडेशन स्टोन रखा आनंद नगर वेस्ट tripura डिस्ट्रिक्ट में। तो आपको बताना है कि नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। इसका हेडक्वार्टर याद रखिए, इसका हेडक्वार्टर गांधीनगर गुजरात में है। और यहाँ पे ground forensics, DNA forensics, counterfeiting investigation, cyber crime, narcotics forensics वगैरह, ये सारा जो फील्ड है यूजी पीजी स्टडीज़ वगैरह इसमें होती है। और नॉर्थ ईस्ट में भी अभी सेटअप की गई है। ये नॉर्थ ईस्ट में पहला कैंपस होगा जो आनंद नगर वेस्ट tripura डिस्ट्रिक्ट में सेटअप किया गया है, ठीक है। और नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी का हेडक्वार्टर गांधीनगर गुजरात में है। और इनके और भी कैंपस हैं, नई दिल्ली में भी है, गोवा में भी है। और यहाँ पे जो tripura वाला कैंपस है, अब इसमें चार नए कोर्सेज स्टार्ट किए जाएंगे। बीएससी होगी फॉरेंसिक साइंस में, एमएससी होगी फॉरेंसिक साइंस में, एमएससी साइबर सिक्योरिटी में भी होगी और एमएससी डिजिटल फॉरेंसिक्स में भी होगी। तो चार कोर्सेज यहाँ पे अभी स्टार्ट किए जाएंगे, बाद में बढ़ जाएगी उनकी संख्या, अभी के लिए चार होंगे। भारत का पहला बैम्बू विलेज, इसका नाम है कटला मारा, ये tripura में इनॉग्रेट किया गया। ये कहाँ पे है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? ये tripura में वेस्ट tripura डिस्ट्रिक्ट में आता है। तो आंसर है ऑप्शन सी। और इसको बोला जा रहा है बाश ग्राम। बाश जिसे हम हिंदी में बांस बोलते हैं, इसका मतलब होता है बैम्बू। और बैम्बू जो होता है वो एक ट्री नहीं होता। पहले माना जाता था कि बैम्बू ट्री होता है, बैम्बू ट्री नहीं है, बैम्बू एक ग्रास है और इसलिए इसे पोएसी फैमिली में रखा जाता है। तो नौ एकड़ जमीन पे ये बना है और एक आर्किटेक्ट हैं जिनका नाम है मन्ना रॉय, उन्होंने इसे बनाया है, मतलब वो इसके आर्किटेक्ट हैं। यहाँ पे योगा सेंटर भी है, बैम्बू कॉटेजेस हैं, पॉन्ड्स हैं, तालाब वगैरह बनाए गए हैं और चौदह स्पीशीज़ से भी ज़्यादा बैम्बू की यहाँ पे ग्रो की गई हैं और साठ लाख का खर्चा लगभग इसमें आया है। इको टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए ये बनाया गया है। ये इंडिया का पहला बैम्बू विलेज है, कटला मारा नाम है इसका और ये वेस्ट tripura डिस्ट्रिक्ट में आता है, एकदम बांग्लादेश बॉर्डर पे है ये। अभी अभी tripura की जो गवर्नमेंट है उन्होंने अनाउंस किया कि बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी बनेगी tripura में, राइट। ये बनेगी मनु बंकुल नाम की जगह पे, सबरूम। सबरूम जगह का नाम है, वहां पे मनु बंकुल में। तो आपको बताना है ये कौन से डिस्ट्रिक्ट की बात हो रही है। तो सबरूम आप जानते हैं ये साउथ tripura डिस्ट्रिक्ट की बात हो रही है, साउथ tripura डिस्ट्रिक्ट। और इसे बनाएगा कौन? इसे बहुजन हिताय एजुकेशन ट्रस्ट बनाएगा। नाम लिख देता हूं मैं, बहुजन हिताय एजुकेशन ट्रस्ट इस यूनिवर्सिटी को बनाएगा, ध्यान रखिए। अभी tripura में तीन यूनिवर्सिटी हैं, एक है tripura यूनिवर्सिटी जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, एक है एमबीबी यूनिवर्सिटी जो tripura सरकार की है, स्टेट रन, और एक है प्राइवेट यूनिवर्सिटी इक्फाई यूनिवर्सिटी। तो tripura में अभी तीन ही यूनिवर्सिटी हैं। अब वहां पे एक बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी बनेगी tripura में। कौन से डिस्ट्रिक्ट में बनेगी? साउथ tripura डिस्ट्रिक्ट के सबरूम में।
अभी अभी बहुत सारे ट्राइबल आउटफिट्स हैं tripura के जिन्होंने एक सेपरेट स्टेट का डिमांड किया था इंडिजिनस कम्युनिटीज़ के लिए। तो इसको क्या नाम दिया गया? इसको नाम दिया गया था greater Tipra land, greater Tipra land, right. तो यहाँ पे आप इस डायग्राम में देख सकते हैं टिपरा लैंड का जो एरिया है वो यहाँ पे लाइट कलर में दिखाया गया है। तो बेसिकली tripura एक किंगडम था जिसको माणिक्य डायनेस्टी ने रूल किया लेट थर्टीन सेंचुरी में, और बाद में उन्होंने फिर बाद मतलब जब तक 1949 में इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन हुआ था, यानी tripura इंडियन गवर्नमेंट का पार्ट बना था, तो उससे पहले माणिक्य डायनेस्टी ने वहाँ पे रूल किया था। तो ये भी ध्यान रखना है आपको। और tripura में जो ट्राइबल पॉपुलेशन है दैट वाज 31.80% 2011 में, राइट। और ये पॉपुलेशन जो है ना ट्राइबल्स की 1881 में 63.77% थी। इसका मतलब tripura में जो ट्राइबल्स हैं as a percentage of the population उनकी वो काफ़ी कम हुई है पॉपुलेशन। और जो 60 असेंबली सीट है tripura में उनमें से 20 रिजर्व्ड हैं शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए। तो ये कुछ इंडिजिनस ट्राइब्स जो हैं उनकी डिमांड थी कि ग्रेटर tripura लैंड एक सेपरेट स्टेट बनाया जाए। एक्विलेरिया मलाकनेंसिस ये एक एवरग्रीन ट्री है जो tripura स्टेट में ग्रो होता है। इसका कॉमन नेम क्या है? क्योंकि tripura की गवर्नमेंट ने अभी कुछ इनिशिएटिव्स लिए हैं जिससे हम कमर्शियल कल्टीवेशन अगार ट्रीज का उसको बूस्ट कर सकें, क्योंकि tripura की गवर्नमेंट चाहती है कि ये 2000 करोड़ रुपए का बिजनेस हो। तो इनका टारगेट है कि अगले तीन सालों के अंदर 2000 करोड़ का बिजनेस होना चाहिए अगार ट्रीज का, राइट। और tripura की गवर्नमेंट क्या करेगी? उनका टारगेट ये है कि 1500 किलोग्राम अगार ऑयल और 75,000 किलोग्राम अगार चिप्स ये फाइनेंशियल ईयर 2022 जो कि अभी 31 मार्च को ख़त्म हुआ है उसमें ये एक्सपोर्ट करे। 1500 केजी अगार ऑयल और 75,000 केजी अगार चिप्स, राइट, ये इनका टारगेट है। और इसको अगार बोलते हैं एक्विलेरिया मलाकेंसिस। एक बात और याद रखिए, ये एक एवरग्रीन ट्री होता है जो tripura में काफ़ी ज़्यादा होता है। और tripura की गवर्नमेंट अभी अभी एक पॉलिसी भी लेकर आई है जिसका नाम है Tripura agar wood policy, Tripura agar wood policy. और अभी tripura में 50 लाख पेड़ हैं अगार के अप्रॉक्सीमेट, ये इस पॉलिसी में ही कहा गया है कि 50 लाख अगार ट्रीज हैं tripura में। तो इसका आंसर है अगार। इससे इकोनॉमिक रेवोल्यूशन आ सकता है tripura में।
कौन सा डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो Tripura की सरकार ने लॉन्च किया है, जिसमें जो Tripura के लोग हैं उन्हें वहाँ की सरकार की जो स्कीम्स हैं और जो पॉलिसीज़ हैं उनके बारे में जानकारी मिलेगी। 102 से ज़्यादा स्कीम है वहाँ की सरकार की जो इस प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है। इसका नाम है जागृत Tripura और इसका पर्पज़ ये है कि Tripura में जो लोग हैं उनको वहाँ बताया जाए, डिजिटली एम्पावर किया जाए, डिजिटली उनको अवेयर किया जाए। तो ये इसका ये टारगेट है गवर्नमेंट का, ठीक है। तो इसका नाम रखा है जागृत Tripura. कौन सी योजना है जो Tripura सरकार ने स्टार्ट करी है जिसमें सेक्स सॉर्टेड आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन किया जाएगा कैटल का, जिससे मिल्क प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके? इसका नाम है मुख्यमंत्री उन्नोआतो गोधन प्रकल्प। तो आंसर है ऑप्शन ए। और ये तीन साल के लिए ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, मुख्यमंत्री उन्नतो गोधन प्रकल्प। इसमें हमें Tripura को सेल्फ सफिशिएंट बनाना है मिल्क प्रोडक्शन में और ये इंश्योर करना है कि जो काउज हैं वो ही जन्म लें, क्योंकि काउज ही ज़्यादा प्रोडक्टिव होती हैं। तो काउज यानी कि जो फीमेल जो प्रोजेनी है वो बढ़े आगे, राइट। तो ये इसमें हम क्रोमोसोमल सिलेक्शन करेंगे और उसके बाद हम आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन मेथड का यूज़ करेंगे जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा काउ मिले कंपेयर टू बुल्स। तो इससे मिल्क प्रोडक्शन हमें बढ़ाना है। इससे पहले और भी राज्य हैं इंडिया के, जैसे केरला, हरियाणा, उड़ीसा, महाराष्ट्र, जिन्होंने इस प्रोसेस को अपनाया है। सो आंसर है ऑप्शन ए। अभी अभी कौन सा बैंक है मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशन जिसने 61 मिलियन डॉलर का loan Agartala city urban development project के लिए दिया है? 61 मिलियन डॉलर का लोन दिया है अगारतला को। इस प्रोजेक्ट का नाम है Agartala city urban development project. तो ये लोन दिया है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। ये मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशन है जिसमें इंडिया का फोर्थ हाईएस्ट शेयर होल्डिंग है आफ्टर जापान, अमेरिका, चाइना। ये तीन कंट्रीज हैं जिनका शेयर इंडिया से ज़्यादा है। इंडिया का फोर्थ हाईएस्ट है और एडीबी का जो हेडक्वार्टर है वो मनीला में है, जो फिलीपींस की कैपिटल है। ये भी ध्यान रखिए। और हम यहाँ पर अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर जो है अगारतला का उसको अपग्रेड करेंगे। 48 किलोमीटर की हम यहाँ पे ड्रेनेज, वाटर ड्रेनेज फैसिलिटी वो भी बनाएंगे और 23 किलोमीटर की हम यहाँ पे जो क्लाइमेट रिजिलियंट अर्बन रोड्स हैं वो भी बनाएंगे। तो इसके लिए लोन दिया है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने एक लोन और दिया है Tripura को, पाँच सौ इक्यावन करोड़ रुपए का लोन, 550 करोड़ का। तो ये अगारतला स्मार्ट सिटी लिमिटेड के तहत तीन प्रोजेक्ट हैं, उसके लिए ये दिया है। ठीक है, तो आप दोनों याद रखिए, 551 करोड़ एंड 61 मिलियन डॉलर। आगे बढ़ते हैं। अभी अभी tripura में जो गंधराज है फ्रूट, राइट, इसको जर्मनी में एक्सपोर्ट किया गया। आपको बताना है ये कौन से फ्रूट का वैरायटी है। और इंडिया में आपको बता दूं, फ्रूट्स के प्रोडक्शन में आंध्र प्रदेश नंबर वन है। ये मैं बात कर रहा हूँ फाइनेंशियल ईयर 2022, एकदम लेटेस्ट जो फिगर्स आए हैं। इनफैक्ट फ्रूट्स में तो कोई दिक्कत ही नहीं है क्योंकि पिछले चार साल से आंध्रा नंबर वन है। लेकिन अगर मैं वेजिटेबल्स की बात करूं तो वेजिटेबल प्रोडक्शन में यूपी नंबर वन है। लास्ट ईयर वेस्ट बंगाल था, लेकिन इस बार यूपी नंबर वन रहा, वेस्ट बंगाल नंबर दो पे चला गया है। तो गंधराज एक लेमन है tripura का और बहुत अच्छी रेप्यूटेशन है इस लेमन की। अभी जर्मनी में भी हमने इसको एक्सपोर्ट करना स्टार्ट किया था। और इतना ही नहीं, जो जैक फ्रूट होता है वो भी हमने tripura का एक्सपोर्ट किया था और पहले गुवाहाटी जाते हैं और वहाँ से फिर जर्मनी जाते हैं। तो ये जो गंधराज हमने एक्सपोर्ट किया, ये कौन से डिस्ट्रिक्ट से एक्सपोर्ट किया था? ये एक जगह है बिलास चेरा। बिलास चेरा जो है धलई डिस्ट्रिक्ट में है, वहाँ से हमने इसको एक्सपोर्ट किया था। अंडरस्टूड? इसे वेस्ट बंगाल में किंग ऑफ लाइम भी बोलते हैं, किंग ऑफ लाइम। इसके अलग अलग नाम है, इसे मकरूत भी कहा जाता है, मकरूत, या इसे काफिर लाइम भी कहा जाता है। और ये Nepal, Bangladesh, Thailand, Indonesia, Malaysia और फिलीपींस में भी ग्रो होता है। ये जो लेमन है इसमें जो जूस है वो बहुत कम होता है, यानी very little amount of juice होता है इसमें, लेकिन ये बहुत पॉपुलर है इंडिया के ईस्टर्न पार्ट्स में। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स आया, इसको नीति आयोग ने यूनाइटेड नेशंस के साथ मिलकर रिलीज किया था। इसमें tripura का रैंक क्या है? तो tripura इसमें नाइन्थ नंबर पे रहा। tripura का जो रैंक है नाइन्थ था और केरला ने टॉप किया है, सो केरला इसमें नंबर वन था। ये थर्ड एडिशन था सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स का। और आपको बता दूं टोटल 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स होते हैं जो स्टेट्स को अचीव करने हैं 2030 तक। 2030 तक। इस इंडेक्स में जो वर्स्ट परफॉर्मिंग स्टेट था वो था बिहार। बिहार सबसे नीचे था, केरला सबसे ऊपर था और tripura था नाइन्थ पोजीशन पर। यहाँ पे आप देख सकते हैं रैंकिंग में जो tripura है वो कहाँ पर उसने फिनिश किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आपको ऐसे काउंट नहीं करना है यहाँ पे कि ये वन टू थ्री फोर ऐसा नहीं है, क्योंकि कई स्टेट्स ने रैंकिंग को शेयर किया है। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं कि तमिलनाडु और हिमाचल दोनों का रैंक सेकंड है। इसी तरह से आंध्रा, उत्तराखंड, गोवा, कर्नाटका इनका रैंक थर्ड है सबका। तो इसीलिए tripura जो है वो नाइन्थ नंबर पे रहा।
एक इंडेक्स और आया था जिसका नाम है ट्रांसपेरेंसी इंडेक्स रेटिंग रिपोर्ट, यानी जितने भी हमारे इंडिया में स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड हैं जो पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए बने हैं, उनमें ट्रांसपेरेंसी कितनी है, इस मामले में tripura कौन से नंबर पे रहा? तो tripura इसमें सत्रहवें नंबर पे रहा, सेवनटीन्थ रैंक आया tripura का, ये ध्यान रखिए। थर्टी वन हमारे टोटल इंडिया में स्टेट और यूनियन टेरिटरी के पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड हैं, तो उसको टॉप किया ओडिशा और तेलंगाना। ओडिशा और तेलंगाना जॉइंट विनर थे, यानी ओडिशा और तेलंगाना के जो स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड हैं वो सबसे ज़्यादा बेस्ट हैं, ट्रांसपेरेंट हैं इस मामले में, लेकिन tripura सेवनटीन्थ नंबर पे रहा। यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, इन्होंने वन हंड्रेड प्लेसेस की लिस्ट निकाली है जिन्हें कॉलेज और यूनिवर्सिटी के जो बच्चे हैं वो विजिट करेंगे एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के तहत। ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का हिस्सा है। ये जो हंड्रेड प्लेसेस हैं पूरे इंडिया के, इनमें से tripura के कितने हैं? तो tripura का इसमें बस एक है, वो है अगारतला सिटी। सो आंसर है सिर्फ वन। अगारतला को स्टूडेंट जो है वो विजिट करेंगे एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के तहत। यूजीसी के चेयरमैन बने हैं अभी अभी mister M Jagdish Kumar, M Jagdish Kumar. और जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है इसमें आपको तीन टारगेट्स याद रखने हैं। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट टारगेट ये है कि हमें अपनी एजुकेशन के ऊपर खर्चा करना है सिक्स परसेंट ऑफ द जीडीपी। दूसरा टारगेट ये है, और ये हमें अचीव करना है दो हज़ार तीस तक, कि हम हमारे जीडीपी का छः परसेंट एजुकेशन पे खर्चा करें। दूसरे नंबर, दूसरा टारगेट हमारा ये है कि दो हज़ार तीस तक भारत के जितने भी स्कूल हैं उनमें one hundred percent gross enrolment ratio होना चाहिए। और तीसरा टारगेट ये है कि दो हज़ार पैंतीस तक इंडिया के जितने भी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, उनमें fifty percent gross enrolment ratio होना चाहिए। तो ये तीन टारगेट अगर आपको पता है तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पे आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट कर पाएंगे। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है ना, इसमें एक चीज़ की बात और की गई थी और वो है नेशनल असेसमेंट सेंटर, यानी कि राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र। इसका नाम रखा गया है परख। चलिए आगे बढ़ते हैं। tripura, मणिपुर और मेघालय, इन्होंने अपना स्टेटहुड डे मनाया सेम डेट पर। तो इनका स्टेटहुड डे कब होता है? इनका स्टेटहुड डे जो होता है वो इक्कीस जनवरी को होता है। इक्कीस जनवरी को होता है तीन राज्यों का, मणिपुर, मेघालय और tripura. अंडरस्टूड? तो ये तीनों फुल फ्लेज स्टेट बने थे इक्कीस जनवरी नाइनटीन सेवेंटी टू और ये दो हज़ार बाईस चल रहा है, यानी इनका ये गोल्डन जुबली ईयर है, स्वर्णिम वर्षो, राइट, गोल्डन जुबली ईयर है ये दो हज़ार बाईस। तो tripura का जो, tripura बेसिकली एक प्रिंसली स्टेट था, जैसा मैंने बताया, माणिक्य डायनेस्टी ने रूल किया था और पंद्रह नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन को tripura इंडियन यूनियन में मर्ज हो गया था। जो आखिरी राजा थे वहां पे वो थे वीर विक्रम, जिनके नाम पे एयरपोर्ट है, महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर। तो उनकी डेथ हुई थी सत्रह मई नाइनटीन फोर्टी सेवन को।
बिफोर इंडियाज इंडिपेंडेंस। और उनके डिमाइज के बाद, उनकी डेथ के बाद उनके जो बेटे थे वो माइनर थे, उनकी उम्र 18 साल से कम थी, उनका नाम था किरी विक्रम माणिक्य। उन्होंने गद्दी संभाली लेकिन वो रूल नहीं कर पाए क्योंकि वो माइनर थे। तो जो राजा की विडो क्वीन थी कंचन प्रभा, उन्होंने फिर Tripura की बागडोर संभाली और एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क जो है वो करना शुरू किया। और उन्होंने ही फिर जो है accession, instrument of accession accede किया था और उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल था Tripura को मर्ज करने में with the Indian Union. Understood? तो ये ध्यान रखना है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। रीसा, Tripura के जो मुख्यमंत्री हैं ना, उन्होंने रीसा को पहना। आपको बताना है रीसा क्या है, रीसा ये Tripura का कौन सी ट्रेडिशन से एसोसिएटेड है। तो याद रखिए ये एक ट्रेडिशनल ड्रेस है Tripura में और इसे मैन और वुमेन दोनों पहनते हैं रीसा को। तो जो कॉक बोरोक डे मनाया गया था उस दिन, उस दिन ये 19 जनवरी को मनाया जाता है कॉक बोरोक डे, ठीक है। कॉक बोरोक लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए मनाया जाता है ये, ये ऑफिशियल लैंग्वेज है Tripura की कॉक बोरोक। तो 19 जनवरी का दिन कॉक बोरोक डे के रूप में मनाया जाता है। 19 जनवरी का ही क्यों? क्योंकि ये वो दिन है जिस दिन 1979 में 19 जनवरी को कॉक बोरोक ऑफिशियल लैंग्वेज रिकॉग्नाइज की गई थी इंडिया में, राइट। और हमारा जो 8 शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें 22 लैंग्वेजेस हैं। ये भी आपको पता होना चाहिए कि हमारे 8 शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में कितनी लैंग्वेजेस हैं। तो रीसा सौरमणि ये एक एडोलेसेंट सेरेमनी भी होती है of a Tripuri girl child. तो 12 से 14 साल की जो लड़की होती है वो रीसा को वियर करती है फर्स्ट टाइम, इसके लिए रीसा सौरमणि यानी सेरेमनी भी होती है। और रीसा को हम Tripura के कल्चर में बेबी को होल्ड करने के लिए भी पहनते हैं। तो वहाँ के जो सीएम है उन्होंने पहना था। और रीसा और रिकुटू जो ड्रेस होती है वुमेन की in the upper half of the body, उसके दो पार्ट होते हैं, रीसा और रिकुटू। जो पूरा Tripura राज्य है उसका बेस्ट पुलिस स्टेशन है चेलांगटा पुलिस स्टेशन। ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है? ये एकदम लेटेस्ट लिस्ट है, ये दिसंबर 2021 में आई है ये लिस्ट, हमारे होम मिनिस्ट्री ने दी है। इसमें इंडिया के जो 10 बेस्ट पुलिस स्टेशन है उनकी लिस्ट है। आप देख सकते हैं टॉप 10 में Tripura का तो कोई नहीं है, लेकिन इंडिया का बेस्ट पुलिस स्टेशन है सदर बाजार पुलिस स्टेशन जो नॉर्थ दिल्ली में आता है। और पूरे Tripura का जो बेस्ट है वो है चलांगटा पुलिस स्टेशन, और ये कहाँ पे आता है? तो याद रखिए ये आता है धलई डिस्ट्रिक्ट में, ये आता है धलई डिस्ट्रिक्ट में। ये पूरे Tripura का बेस्ट पुलिस स्टेशन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
Thirty ninth Agartala international book festival हुआ, इसका थीम क्या था? इसका थीम था एक tripura श्रेष्ठ tripura, ऑप्शन बी। और इसका इनॉग्रेशन किया था बिप्लब कुमार देव ने, जो एक्स चीफ मिनिस्टर हैं। अभी आप जानते हैं कि दो दिन पहले ही नए चीफ मिनिस्टर बने हैं tripura के, तो Biplab Kumar Deb ex chief minister, उन्होंने इनॉग्रेट किया था thirty ninth Agartala international book fair. एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना में tripura को पेयर किया गया है कौन से स्टेट के साथ? tripura को बिहार के साथ पेयर किया गया है। एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना जो है, इसमें हम जो स्टेट्स हैं उनको आपस में पेयर करते हैं, जिससे एक दूसरे के जो फेस्टिवल्स हैं वो सेलिब्रेट कर सकें, कल्चरल एक्सचेंज हो सके, एक दूसरे का जो फूड है, फूड फेस्टिवल, एक दूसरे की मूवीज़ वगैरह ये सब दिखाई जाती हैं, किसी भी तरह से कल्चरल एक्सचेंज हो सके। तो बिहार के साथ पेयर किया गया है tripura को, यानी tripura के जो फेस्टिवल्स हैं जैसे खर्ची पूजा, गरिया पूजा, ये सब बिहार में भी शोकेस किए जाएंगे, जिससे बिहार के लोग जाने tripura का कल्चर। और सेम वे बिहार के जो फेस्टिवल्स हैं वो tripura में भी आ, होंगे, सेलिब्रेट होंगे, राइट। बिहार के जो भी फेस्टिवल हैं जैसे छठ पूजा वगैरह। और इसमें मिजोरम जो है ना, उसे भी बिहार के साथ पेयर किया गया है। तो Tripura and Mizoram they both are paired with Bihar. अभी अभी कौन सी स्कॉलरशिप स्कीम है जो tripura की सरकार ने श्री औरबिंदो सोसाइटी के साथ मिलकर स्टार्ट करी है, जिसमें स्टूडेंट्स को माइक्रो स्कॉलरशिप दी जाएगी मंथली। तो इस स्कॉलरशिप का नाम क्या है? इसका नाम है Auro scholarship scheme. Auro scholarship programme ये स्टार्ट किया है श्री औरबिंदो सोसाइटी ने, और इसमें जो क्विज वगैरह हैं उनमें भी स्टूडेंट्स का जो परफॉर्मेंस है उसको इम्प्रूव किया जाएगा। तो इसमें जो स्कॉलर्स हैं tripura में वो डेवलप किए जाएंगे, राइट। तो ये month to month micro scholarship scheme है। Tripura के नए गवर्नर कौन बने हैं? ये नाइनटीन्थ गवर्नर हैं tripura के, तो ये नंबर भी आपको याद रखना है। ये क्या नाम है इनका? इनका नाम है सत्यदेव नारायण आर्य। सत्यदेव नारायण आर्य। इससे पहले रमेश बैस थे, लेकिन रमेश बैस जो हैं वो अब झारखंड के गवर्नर बन गए हैं। और इनको ओथ किसने दिलाया, शपथ किसने दिलवाई सत्यदेव नारायण आर्य को? तो tripura के जो चीफ जस्टिस हैं हाई कोर्ट के ए के कुरैशी, उन्होंने शपथ दिलवाई थी। और सत्यदेव नारायण आर्य tripura के गवर्नर बनने से पहले हरियाणा के गवर्नर थे। Tripura का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसका सेकंड रैंक आया है नीति आयोग के north eastern region district sustainable development goal index में? एक मैंने आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स बताया था पूरे इंडिया के लिए जो था, लेकिन नॉर्थ ईस्ट के लिए अलग से था, जिसको बोलते हैं north eastern region sustainable development goal index. तो इसमें टॉप किया था ईस्ट सिक्किम डिस्ट्रिक्ट ने, यानी east Sikkim 17 sustainable development goals को अचीव करने में सबसे आगे चल रहा है। दूसरे नंबर पे है गोमाती, North Tripura. So answer है गोमाती नॉर्थ tripura, ये सेकंड नंबर पे रहा, ठीक है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं वेस्ट tripura तीसरे नंबर पे रहा। तो टॉप थ्री में दो tripura से थे, Gomati in north Tripura and west Tripura district. कौन सा प्रोजेक्ट है जो इनॉग्रेट किया हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने tripura में, जिसमें हम जो रूरल वुमेन हैं उनकी मेंस्ट्रुअल हाइजीन को इम्प्रूव करना चाहते हैं, ये हमारा एम है। तो इसका नाम है माई पैड माई राइट। और माई पैड माई राइट ये नाबार्ड और नैब फाउंडेशन के साथ मिलके किया। अब अगर ये पूछें कि ये कहाँ से स्टार्ट किया, क्योंकि क्वेश्चन कई बार ये भी आते हैं लोकेशन, तो ये विलेज है जिसका नाम है किल्ला, किल्ला विलेज, और ये गोमाती डिस्ट्रिक्ट में आता है, Killa village in Gomati district. तो माई पैड माई राइट की स्टार्ट निर्मला सीतारमन ने यहां से की और इसका नाम है माई पैड माई राइट। तो इसमें क्या किया जाएगा, इसमें सैनिटरी पैड बनाने की जो मशीन है और रॉ मटेरियल वो दो महीने के लिए रूरल वुमेन को दिए जाएंगे और उनको पचास दिन का वेजेस भी दिए जाएंगे, जिससे वो सैनिटरी नैपकिन अपने घर में ही बना सकें और सैनिटरी नैपकिन बनाने के लिए उनको पाँच दिन की ट्रेनिंग भी दी जाएगी। tripura का नीति आयोग का स्टेट हेल्थ इंडेक्स जो आया, ये फोर्थ एडिशन था, इसमें क्या रैंक था स्मॉल स्टेट्स में, तो tripura को इसमें स्मॉल स्टेट्स में रखा गया, राइट, और स्मॉल स्टेट्स में इसमें tripura सेकंड नंबर पे रहा। तो आंसर है ओवरऑल सेकंड, ठीक है, ओवरऑल जो रैंक है tripura की वो इसमें सेकंड नंबर पे tripura रहा। अंडरस्टूड? तो ये ध्यान रखिए। और अगर मैं ओवरऑल बात करूं तो केरला ने टॉप किया, यानी केरला का जो हेल्थ केयर है वो इंडिया में सबसे अच्छा है। केरला का हेल्थ केयर सबसे अच्छा है पूरे इंडिया में। अगर इसमें पूछें कि टॉप किसने किया, तो मिजोरम ने टॉप किया छोटे स्टेट्स में, यानी नॉर्थ ईस्ट की अगर मैं बात करूं तो मिजोरम में हेल्थ केयर सबसे अच्छा है और दूसरे नंबर पे tripura में है। स्वच्छ सर्वेक्षण में ओवरऑल रैंक क्या रहा tripura का? इंडिया का क्लीनेस्ट स्टेट है छत्तीसगढ़ और स्वच्छ सर्वेक्षण को करवाता है ministry of housing and urban affair. Chhattisgarh India का क्लीनेस्ट स्टेट है और सबसे क्लीनेस्ट सिटी है इंदौर। इंदौर पांचवीं बार लगातार इंडिया का क्लीनेस्ट सिटी डिक्लेयर किया गया। तो आपको बताना है ओवरऑल रैंक tripura का इसमें क्या रहा। tripura का रैंक रहा ट्वेंटी फर्स्ट, tripura का जो रैंक रहा वो रहा इक्कीस नंबर पे। तो बहुत डिस्टेंस ट्रेवल करना है अभी tripura को इन टर्म्स ऑफ क्लीनलीनेस। यहाँ पे एक चीज ये पूछ सकते हैं आपसे कि छोटे स्टेट्स में यानी स्मॉल स्टेट्स में नंबर वन कौन रहा, तो आंसर है झारखंड। झारखंड जो है वो छोटे स्टेट्स में नंबर वन रहा। यहाँ पे छोटे स्टेट से मतलब क्या है? और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सेवन्थ रहा झारखंड ओवरऑल, लेकिन स्मॉल स्टेट स्मॉल स्टेट से मतलब है जहाँ हंड्रेड अर्बन लोकल बॉडी से कम होते हैं और लार्ज स्टेट से मतलब है जहाँ पे हंड्रेड अर्बन लोकल बॉडी से ज़्यादा होते हैं। Tripura से 2021 में कितने पीपल हैं जिन्हें पद्मश्री दिया गया? पद्मा अवार्ड सबसे ऊंचा होता है पद्मा विभूषण, फिर पद्मा भूषण और फिर पद्मश्री। तो पद्मश्री इंडिया का फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है। सबसे ऊंचा भारत रत्न होता है, पद्मा विभूषण सेकंड होता है, पद्मा भूषण थर्ड होता है और फिर होता है पद्मश्री। तो पद्मा जो अवार्ड दिए गए 2021 में, उनमें सात लोगों को पद्मा विभूषण मिला था। ये 2021 की बात कर रहा हूं मैं, 2022 की नहीं, ठीक है। 10 लोगों को पद्मा भूषण मिला था और 102 लोगों को पद्मश्री दिया गया था, यानी टोटल 110 लोगों को पद्मा भूषण, तो 119 लोगों को टोटल अवार्ड दिए गए थे भारत सरकार के द्वारा। और Tripura से बस एक ही पर्सन है जिसे पद्मश्री मिला, उनका नाम है सत्यराम रेयांग। सत्यराम रेयांग, तो आंसर है ऑप्शन ए। कौन है सत्यराम रेयांग? ये इंडियन फोक परफॉर्मर हैं और फोक आर्टिस्ट हैं Tripura से, और इन्होंने एक डांस है जिसमें काफ़ी कंट्रीब्यूट किया है। इस डांस को बोलते हैं होजागिरी डांस, होजागिरी डांस। तो इन्हें ये अवार्ड मिला है और इन्हें पहले संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड भी मिल चुका है। ये रियांग कम्युनिटी जो है, इन्हें हम ब्रू कम्युनिटी भी बोलते हैं और अब ये Tripura में सेटअप की जा रही है, Tripura में इनको आ, सेटल किया जा रहा है। इसके अलावा हांगा डारलोंग, इनके बारे में मैंने बात की थी जब मैंने बताया था डारलोंग जो ट्राइब है उसे शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा मिला है, इन्हें भी पद्मश्री मिल चुका है। और बेनी चंद्र जमातिया, इन्हें भी मिल चुका है पद्मश्री। तो Tripura से ये तीसरे आर्टिस्ट हैं, तीसरे आर्टिस्ट हैं जिन्हें ये अवार्ड मिला है। बेनी चंद्र जमातिया को 2020 में मिला था और थांगा डारलोंग को 2019 में मिला था। और Tripura से 2022 में पद्म अवार्ड किसी को भी नहीं मिला। Tripura की जो गवर्नमेंट है उन्होंने कौन सा इनिशिएटिव लॉन्च किया जिसमें जो स्टूडेंट्स हैं उनका एकेडमिक परफॉर्मेंस इंप्रूव होगा अगर उनकी जो मदर है उन्हें उनके साथ कैंपस में रहने की परमिशन मिल जाए। तो इसका नाम था mother on campus scheme. Mother on campus में जो स्टेट रन हॉस्टल्स हैं, सरकारी हॉस्टल, उनमें महिलाओं को ये परमिशन दी जाएगी कि वो अपने बच्चों के साथ रह सकती हैं, एक हफ्ते के लिए रह सकती हैं, क्योंकि बच्चे अगर मदर उनके पास रहेंगी हॉस्टल में तो वो ज़्यादा इमोशनली सिक्योर फील करेंगे, उनकी पढ़ाई भी अच्छी होगी, उनका एकेडमिक डेवलपमेंट भी अच्छा होगा।
कौन सा GPS based mobile app Tripura की गवर्नमेंट ने लॉन्च करा है फॉर फॉरेस्ट पट्टा लैंड डीमार्केशन, यानी कि जो जंगल में जो ज़मीन होती है, ज़मीन के टुकड़े जिन्हें पट्टा कहा जाता है, उसको डीमार्केट करने के लिए, उसको एक्यूरेटली मेजर करने के लिए। तो इस ऐप का नाम है वन अधिकार, वन अधिकार मोबाइल ऐप। और इसके साथ साथ एक चीज़ और लॉन्च की थी जिसको बोलते हैं national generic document registration system, national generic document registration system. और अगर आपसे पूछें वन अधिकार मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया, तो ये लॉन्च किया था गिरिराज सिंह ने, मिस्टर गिरिराज सिंह। ये हमारे रूरल डेवलपमेंट और पंचायती राज मिनिस्टर हैं। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी अगर पूछें तो वो है बिहार में बेगूसराय, बिहार में बेगूसराय। तो tripura इंडिया का पहला स्टेट है जिसने वन अधिकार ऐप को लॉन्च किया है। Tripura का कौन सा फेस्टिवल है जहां पे 14 गॉड्स जो dynastic deity of Tripura Tripuri community है उनको कंप्राइज करते हैं, उनकी वर्शिप की जाती है, उनकी पूजा की जाती है और इसमें रिचुअल क्लीनिंग होती है अर्थ की। तो इसका फेस्टिवल का नाम है खर्ची पूजा, खर्ची पूजा। सात दिन तक इसमें जो रिचुअल्स हैं वो सारे ऑब्जर्व किए जाते हैं और 14 गॉड्स हैं जिनकी पूजा की जाती है। तो ये जो फेस्टिवल है मेनली अगरतला में सेलिब्रेट किया जाता है। ये जुलाई मंथ में मेनली सेलिब्रेट होता है, बट कई बार जून में भी हो सकता है और कई बार अगस्त में भी हो सकता है, क्योंकि जो न्यू मून होता है जुलाई में, eighth day of the new moon, उस दिन ये सेलिब्रेट किया जाता है। और अगर मैं 2022 की बात करूं तो ये 22 जून को सेलिब्रेट किया जाएगा खर्ची पूजा। जो खर्ची वर्ड है, खर्ची वर्ड का मतलब होता है अर्थ, अर्थ, राइट। तो रिचुअल क्लीनिंग होती है यहाँ पे अर्थ की। और ऐसा माना जाता है कि जो अर्थ है वो एक मदर है, मदर गॉडेस, और वो मेंस्ट्रुएट करती हैं इस समय में, जिसको हम अम्बु बाची बोलते हैं, राइट। तो आंसर है खर्ची पूजा। आगे बढ़ते हैं। इसमें एक क्वेश्चन ये भी पूछ सकते हैं कि जो ये चौदह गॉड्स हैं इनको कौन सी नदी में डिप करवाया जाता है? तो नदी का नाम है Saidra river, Saidra river. Ritual bath होता है नदी में, डिप करवा के साफ करके फिर वापस टेम्पल में ले जाया जाता है डीटी को। इनमें से कौन सा एनिमल है जो गरिया पूजा के समय जिसको सेक्रीफाइस किया जाता है? ये रिचुअल है वहां पे। कौन सा एनिमल है? तो ये है फाउल। जो फाउल होते हैं उन्हें सेक्रीफाइस किया जाता है। और जो गरिया पूजा है वो seventh day of the month of Vaishakh, जो वैशाख का महीना होता है हिंदू कैलेंडर में, उसके सेवन्थ डे पे सेलिब्रेट होती है गरिया पूजा। और गरिया पूजा में अगर मैं 2022 की बात करूं तो 21 अप्रैल को होगी गरिया पूजा, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल को सेलिब्रेट की गई थी। ये सात दिन तक चलती है पूजा, राइट। और ये बस ध्यान रखना है आपको। ये एक रीजनल हॉलिडे भी होती है Tripura में, बहुत बड़ा फेस्टिवल होता है गरिया पूजा वहाँ पर। तो फाउल इसमें जो है वो सेक्रीफाइस किए जाते हैं डीटी को प्लीज़ करने के लिए। साथ ही साथ वहाँ पे पूजा में earthen pots, cotton thread, rice, rice beer, eggs, wine, ये सब भी इंक्लूड किए जाते हैं। इनमें से Tripura की कौन सी ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है? इंग्लिश, हिंदी, बंगाली या कॉकबोरोक? तो आंसर है हिंदी। हिंदी ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है। और जो Tripura की लैंग्वेज है ऑफिशियल कॉकबोरोक, हम उसे त्रिपुरी भी बोलते हैं या इसे टिपरा कॉक भी बोलते हैं। 1979 में along with Bengali and English, उसके अलावा कॉकबोरोक भी official language of the state of Tripura declare की थी इंडियन गवर्नमेंट ने। तो 19 जनवरी का जो दिन है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि हम उसे कॉकबोरोक डे के रूप में मनाते हैं। और नाइनटीन्थ जो जनवरी है 2022, ये फोर्टी फोर्थ कॉकबोरोक डे था, फोर्टी फोर्थ कॉकबोरोक डे। आगे बढ़ते हैं। अभी अभी कमलापुर कुमार घाट, ये Tripura बांग्लादेश बॉर्डर पे एक जगह आती है कमलापुर कुमार घाट, वहां पे तीसरा बॉर्डर हाट उसकी फाउंडेशन स्टोन रखी गई। बॉर्डर हाट क्या होता है? बॉर्डर हाट में शॉप्स लगते हैं, एक मार्केट होते हैं, एक तरह के वेंडर्स होते हैं जो अपना सामान बेचते हैं। तो ये तीसरा बॉर्डर हाट है। आपको बताना है कि इसमें जो कमालपुर है ये Tripura में है, राइट। कुमार घाट जो है ये बांग्लादेश में है। तो कमालपुर Tripura में कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? कमालपुर धलाई में आता है, धलाई में आता है। और आपको बता दूं कि और भी बॉर्डर हाट हैं, राइट, और भी बॉर्डर हाट हैं। बिप्लब कुमार देव और बांग्लादेश के जो कॉमर्स मिनिस्टर हैं टीपू मुंशी, उन्होंने इनॉग्रेट किया था ये तीसरा बॉर्डर हाट, ठीक है। इसके अलावा जो दो बॉर्डर हाट हैं पहले से, वो कौन से हैं? एक है कमला सागर में, कमला सागर ये सेपाही जला डिस्ट्रिक्ट में आता है, और दूसरा है श्रीनगर, ये साउथ Tripura डिस्ट्रिक्ट में आता है। तो तीसरा जो बॉर्डर हाट स्टार्ट हुआ है वो है कमालपुर, कमालपुर में कमालपुर कुमारघाट बॉर्डर हाट। और जो दो मैंने आपको बताए उनके नाम लिख दिए हैं, वो अच्छे से याद कर लीजिए, कमला सागर और श्रीनगर। कमला सागर है सेपाही जला में और श्रीनगर है साउथ Tripura में।
Tripura का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसको पाइनएप्पल क्लस्टर के रूप में विकसित किया जाएगा? आपने जो अनानास होता है Tripura का के बारे में सुना ही होगा, खाया भी होगा। तो हमारा जो इंडियन गवर्नमेंट है उन्होंने अभी अभी 12 क्लस्टर अनाउंस किए। ये जो प्रोग्राम है इसको बोलते हैं हॉर्टिकल्चर क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम। इसमें बहुत सारे क्लस्टर बनेंगे, 53 क्लस्टर बनेंगे, लेकिन अभी के लिए सिर्फ 12 बनेंगे। इन 12 में एक क्लस्टर बनेगा Tripura में और वो है सैफाही जला क्लस्टर। ये पाइनएप्पल के लिए बनेगा, बनेगा, अनानास के लिए बनेगा। और जो 12 हैं वो यहाँ पे मैंने लिख दिए हैं, इनमें आप देख सकते हैं सैफाई जला पाइनएप्पल के लिए। बाकी इसके अलावा एप्पल के लिए बनेंगे दो जगह पे, शोपियन जम्मू कश्मीर, किन्नौर हिमाचल। मैंगो के लिए लखनऊ, कच्छ और महबूब नगर, लखनऊ यूपी, कच्छ गुजरात और महबूब नगर तेलंगाना। केले बनाना के लिए बनेंगे दो जगह, अनंतपुर आंध्र प्रदेश और थेनी तमिलनाडु। ग्रेप्स के लिए बनेंगे नासिक महाराष्ट्र। फिर जो पॉमग्रेनेट होता है अनार, इसके लिए शोलापुर महाराष्ट्र और चित्रदुर्ग कर्नाटका। और वेस्ट जयंतिया हिल्स मेघालय में टर्मरिक के लिए। नारी शक्ति पुरस्कार 2020 ये Tripura से किसे दिया गया? ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने दिया, रामनाथ कोविंद ने। ये इंडिया के फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट हैं, राइट। तो नारी शक्ति पुरस्कार ये किसको दिया गया? ये दिया गया डॉक्टर एला लोड को। इनको डेथ के बाद दिया गया, ये अब इस दुनिया में नहीं है और ये वेस्ट Tripura डिस्ट्रिक्ट से थी। नारी शक्ति पुरस्कार जो होता है वो outstanding contribution towards women health, उनके लिए ये दिया गया था इन्हें। और 29 वुमेन को दिया गया था ये अवार्ड फॉर 2020 एंड 2021। ये ध्यान रखिए, 29 वुमेन को ये दिया गया था। और इंटरनेशनल वुमेन्स डे 8 मार्च 2022 को था, इस दिन ये दिया गया था नारी शक्ति पुरस्कार रामनाथ कोविंद के द्वारा। ये Tripura से मिला डॉक्टर एला लोड को। ई सेवा केंद्र अभी अभी Tripura हाईकोर्ट में इसका इनॉग्रेशन किसने किया? इसका इनॉग्रेशन किया इंडिया के former chief justice Sharad Arvind Bobde ने। Former chief justice of India, इन्होंने ई सेवा केंद्र को इनॉग्रेट किया। और Tripura हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस हैं अखिल कुरैशी। ई सेवा केंद्र से कोर्ट्स और लीगल प्रोसीडिंग में डिजिटल एक्सेस मिल पाती है लोगों को, ये ध्यान रखिए। और अभी जो हमारे चीफ जस्टिस हैं इंडिया के, उनका क्या नाम है? उनका नाम है मिस्टर एन वी रमन और ये आंध्र प्रदेश से हैं। Tripura में एक इको पार्क बन रहा है जिसका नाम है टेपेनिया इको पार्क। ये कहाँ पर बन रहा है? ये एक एडवेंचर टूरिस्ट स्पॉट होगा। तो ये जो इको पार्क है ये उदयपुर में है। तो आंसर है उदयपुर सिटी, वहाँ पर है ये। और ये काफ़ी वेल कनेक्टेड है। ये अगारतला से ऑलमोस्ट 47 किलोमीटर दूर है टेपेनिया इको पार्क। इसको एडवेंचर टूरिस्ट स्पॉट के तौर पे विकसित किया जा रहा है।
अभी अभी tripura के कौन से सिटी में, कौन से शहर में प्रधानमंत्री मोदी ने लाइट हाउस प्रोजेक्ट का इनॉग्रेशन किया, फाउंडेशन स्टोन रखा? लाइट हाउस प्रोजेक्ट, तो ये अगारतला में, अगारतला आंसर है इसका, लाइट हाउस प्रोजेक्ट। और बेसिकली इसमें क्या है, एक हज़ार हाउसेज कंस्ट्रक्ट किए जा रहे हैं, इनमें सारी सुविधाएं हैं, बहुत ही सिमिलर हाउसेज होंगे ये सारे, ग्लोबल टेक्नोलॉजी मटेरियल इनका इस्तेमाल करके बनेंगे। और ये जो प्रोजेक्ट है ये कहाँ कहाँ पे इनॉग्रेट हुआ है? इंदौर, राजकोट, चेन्नई, रांची, अगारतला और लखनऊ। सो tripura में ये अगारतला में इनॉग्रेट किया गया। अभी अभी हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने 37.8 करोड़ रुपीस सैंक्शन किए हैं डेवलप करने के लिए माता Tripura सुंदरी टेम्पल को। ये प्रसाद योजना के तहत किया गया है, pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive. ये योजना स्टार्ट की गई थी 2014-15 में। तो ये कौन से सिटी में है माता Tripura सुंदरी टेम्पल? ये उदयपुर में है, ठीक है, उदयपुर में है ये, और काफ़ी फेमस टेम्पल है ये माता Tripura सुंदरी टेम्पल। आपको बता दूं कि एक tripura की गवर्नमेंट ने एक चाय भी लॉन्च की थी, त्रिपुरेश्वरी टी, त्रिपुरेश्वरी जो टेम्पल है उसके नाम पर। जो 51 शक्तिपीठ होते हैं हिंदू हिंदूज में, उनमें से ये एक है, राइट। ये बनवाया किसने था ये टेम्पल? ये टेम्पल बनवाया था महाराजा धन्य माणिक्य ने। धन्य माणिक्य ने बनवाया था 1501 एडी में। और ये जो गॉडेस है Tripura सुंदरी, ये पार्वती का अवतार मानी जाती हैं। भगवान शिव की जो वाइफ थी गॉडेस पार्वती, उनका ये अवतार मानी जाती है। ये भी पता होना चाहिए आपको। तो यहाँ पे एक लेक भी आता है इस टेम्पल के पीछे जिसको बोलते हैं कल्याण सागर लेक। कल्याण सागर लेक, इस लेक में काफ़ी टॉर्टोइज भी मिलते हैं, टॉर्टोइज के लिए मशहूर है ये लेक, राइट, ये ध्यान रखिए। तो ये 521 साल पुराना ये श्राइन हो गया है अब Tripura सुंदरी टेम्पल। कौन सी स्कीम है जो Tripura की गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है? इसमें फ्री सैनिटरी नैपकिन बांटे जाएंगे स्कूल गर्ल्स को जो क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ के बीच में पढ़ रही हैं। तो इसका नाम है किशोरी सुचिता अभियान, किशोरी सुचिता अभियान। और ये स्कीम इसलिए इंश्योर की गई है कि जो स्कूल गर्ल्स हैं जब उनके पीरियड्स हैं तो वो क्लासेस स्किप ना करें, इसके लिए ये चलाई गई है। तो फ्री सैनिटरी नैपकिन इसमें डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे किशोरी सुचिता अभियान के तहत।
अभी अभी गुड गवर्नेंस इंडेक्स आया। गुड गवर्नेंस इंडेक्स को किसने दिया? DARPG, department of administrative reforms and public grievances. आपको बताना है इसमें tripura का रैंक क्या था। Tripura को नॉर्थ ईस्ट और हिली स्टेट्स में कैटेगराइज किया गया था। ओवरऑल ये गुजरात ने टॉप किया था और नॉर्थ ईस्ट और हिली स्टेट्स में Tripura था। Tripura इसमें फोर्थ नंबर पे रहा। नॉर्थ ईस्ट और हिली स्टेट्स में हिमाचल ने टॉप किया था, मिजोरम सेकंड था, उत्तराखंड थर्ड था और Tripura फोर्थ था। तो आंसर है फोर्थ। और यूनियन टेरिटरीज में दिल्ली ने टॉप किया था गुड गवर्नेंस इंडेक्स। चलिए कमेंट्स में लिख के मुझे ये बताइए, हम कौन से इंडियन पॉलिटिशियन हैं जिनका जन्मदिन गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाते हैं? किस दिन मनाते हैं? ये भारत के पूर्व प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। हिंट देता हूं आपको, आंसर कमेंट्स में लिख के बताना है। पब्लिक अफेयर इंडेक्स आया अभी अभी, ये पब्लिक अफेयर सेंटर ने दिया, जो बेंगलोर बेस्ड एक थिंक टैंक है। आपको बताना है इसमें Tripura का रैंक क्या था। तो इसमें Tripura का जो रैंक था वो था फिफ्थ। स्मॉल स्टेट्स कैटेगरी में Tripura को रखा, सिक्किम नंबर वन था इसमें स्मॉल स्टेट्स में और Tripura फिफ्थ नंबर पे था पब्लिक अफेयर इंडेक्स में। इसको टॉप किया लार्ज स्टेट्स में केरला ने। अभी अभी Tripura की कौन सी जगह है जहां से लेकर अखौरा, ये एक जगह है बांग्लादेश में, वहां तक रेलवे लाइन बिछाई गई है और यहाँ पे पहली ट्रेन भी चली इस लाइन पे। तो ये है अगारतला। अगारतला से लेके अखौरा तक ये रेलवे लाइन है। तो ये रेलवे लाइन कनेक्ट कैसे करेगी? गंगा सागर एक जगह है बांग्लादेश में, उसको ये कनेक्ट करेगी निश्चिंतपुर से, निश्चिंतपुर, और निश्चिंतपुर से फिर अगारतला रेलवे स्टेशन। तो ये है अगारतला अखौरा रेलवे लाइन, ठीक है। और कितनी लंबी है ये रेलवे लाइन? इसका रेलवे लाइन को बिछाने का खर्चा उठा रहा है ministry of development of north eastern region, जिसे बोलते हैं डोनेर। और इसके मिनिस्टर कौन है? जी किशन रेड्डी। जी किशन रेड्डी हमारे कल्चर और टूरिज्म मिनिस्टर भी हैं। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी सिकंदराबाद है। तो इंडिया वाली साइड पे 5.46 किलोमीटर और बांग्लादेश वाली साइड पे 10.6 किलोमीटर। तो ये आ, लाइन है। इंडिया वाली साइड पे है 5.46 और बांग्लादेश वाली साइड पे 10.6 किलोमीटर। अभी अभी मैत्री सेतु ये इनॉग्रेट किया गया। ये सबरूम डिस्ट्रिक्ट को जो साउथ Tripura में है उसको कनेक्ट करता है बांग्लादेश के रामगढ़ से। ये सेतु कौन सी नदी पे बना है? इस नदी का नाम है फैनी नदी। तो आंसर है फैनी रिवर। और ये 1.9 किलोमीटर लंबा है। इसकी लेंथ भी आपको पता होनी चाहिए। डबल लेन ब्रिज है ये। तो इसमें 133 करोड़ का खर्चा आया है। और इसको बनाया किसने है? इसको बनाया है NHIDCL ने, national highways and infrastructure development corporation limited. ये हमारे मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट के अंडर आने वाली एक गवर्नमेंट ओन्ड कंपनी है। तो मैत्री सेतु इसका नाम है और ये अच्छी कनेक्टिविटी देगा Tripura को चित्तागोंग पोर्ट से।
ये भी इंपॉर्टेंट है। चितागोंग पोर्ट जो है बांग्लादेश में, उससे अच्छी कनेक्टिविटी देगा ये सबरूम को। तो सबरूम को कनेक्ट करेगा ये बांग्लादेश के रामगढ़ से। 1.9 किलोमीटर का ब्रिज ये फैनी रिवर पे बना है। Tripura में कौन सा शहर है जहां पे सबसे पहला प्लास्टिक रोड बना है? ये नॉन रिसाइकलेबल प्लास्टिक वेस्ट का इस्तेमाल करके बना है। तो ये बना अगारतला में। तो आंसर है अगारतला। और ये 680 मीटर का रोड है। जो वुमेन्स कॉलेज है ना, near B K road in Agartala, वहाँ पे ये बना है। और इसमें बिट्यूमिन और प्लास्टिक का रेशियो है फोर्टी इज टू सिक्सटी। तो इसमें बिट्यूमिन है 40% और इसमें जो प्लास्टिक है वो है 60%। इसमें 70 लाख का खर्चा आया है। तो अगर ये अच्छा रहा प्रोजेक्ट, पायलट प्रोजेक्ट, तो फिर Tripura में बाकी जगह पर भी इसी तरह के रोड बनेंगे। 2009 में Tripura की गवर्नमेंट ने भारत का पहला बैम्बू पार्क 2009 में डेवलप किया था। ये बैम्बू पार्क है, मैं बैम्बू विलेज की बात नहीं कर रहा, जो कटला मारा है उसकी बात नहीं कर रहा, मैं इंडिया के पहले बैम्बू पार्क की बात कर रहा हूँ। ये बौद्ध जंग नगर इंडस्ट्रियल ग्रोथ सेंटर में बना था 2009 में, भारत का पहला बैम्बू पार्क। ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है? बौद्ध जंग नगर, ये वेस्ट Tripura डिस्ट्रिक्ट में आता है। ठीक है, वेस्ट Tripura डिस्ट्रिक्ट। और ये मैं आपको क्यों पढ़ा रहा हूँ 2009 की न्यूज़ अब, क्योंकि यहाँ पे Tripura की जो गवर्नमेंट है वो 2500 million ton bamboo sticks produce कर रही है और उनका टारगेट ये है कि 12,000 million ton bamboo sticks produce की जाए। अंडरस्टूड? अभी 2500 मिलियन टन इसकी कैपेसिटी है, गवर्नमेंट का टारगेट है कि इसको बढ़ा के 12,000 मिलियन टन कर दिया जाए। अभी अभी एन एच 208 ये न्यूज़ में था। ये कनेक्ट करता है ऊनाकोटी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर को, जो कैलाश शहर में है, with the Khowai district headquarter. तो इसकी टोटल लेंथ कितनी है? एन एच 208। क्योंकि ये नया रोड है जो बन रहा है, नेशनल हाईवे 208, ये न्यूज़ में आया था, प्रधानमंत्री मोदी ने इसका फाउंडेशन स्टोन रखा, राइट। तो एन एच 44 का ऑल्टरनेटिव होगा ये रूट। ये 80 किलोमीटर लंबा है एन एच 208। ये कनेक्ट करेगा ऊनाकोटी डिस्ट्रिक्ट के हेडक्वार्टर कैलाश शहर को विद खोवई डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर। इसमें खर्चा आएगा 1078 करोड़ रुपीस। हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है और जो Tripura की गवर्नमेंट है वो एक 1200 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट उन्होंने स्टार्ट करा है, जिसमें 36,000 से ज़्यादा ट्राइबल लोग हैं ब्रू या रियांग के, उन्हें Tripura के बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स में सेटल किया जाएगा। ये ओरिजिनली कौन से स्टेट से हैं ये ट्राइबल्स? तो ओरिजिनली ये मिजोरम से हैं।
चौबीस साल पहले एक एथनिक स्ट्रगल हुआ था मिजोरम में, उसके बाद इन्होंने मिजोरम को छोड़ दिया था, ठीक है। टोटल ये फैमिलीज हैं 5400, इनकी संख्या है टोटल, एक फैमिली में आप पाँच लोग भी मान लो तो टोटल रफली इनकी संख्या छत्तीस हज़ार के आसपास है। इन्हें रियांग या ब्रू बोलते हैं। अब Tripura में इनको सेटल किया जाएगा। अंडरस्टूड। 1997 से ये Tripura में रह रहे हैं रिलीफ कैंप्स में, पनी सागर सब डिवीजन और कंचनपुर सब डिवीजन में जो रिलीफ कैंप है वहाँ पे रह रहे हैं, लेकिन अब इन्हें सेटल किया जाएगा प्रॉपरली Tripura में। अभी अभी 1.2 मैट्रिक टन जैक फ्रूट ये हमने शिप किया Tripura से, तो कौन से यूरोपियन सिटी में हमने शिप किया था इसे? ये शिप किया गया था लंदन में। इंग्लैंड का जो कैपिटल है लंदन, वहाँ पे शिप किया था हमने। और जैक फ्रूट जो होता है इसे कटहल बोलते हैं। कौन सा फाइनेंशियल स्कीम है जो Tripura की सरकार ने लॉन्च करा उन बच्चों की हेल्प करने के लिए जिन्होंने अपने पेरेंट्स को कोविड नाइन्टीन के कारण खो दिया? तो ये स्कीम का नाम है मुख्यमंत्री बाल्य सेवा प्रकल्प। मुख्यमंत्री बाल सेवा प्रकल्प, तो आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है। बाल्य लिखा है ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में, बाल मतलब बच्चा, एक ही बात है। इसमें सरकार पैंतीस सौ रुपये पर मंथ देगी उन बच्चों को जो ऑर्फन हो गए हैं, जब तक वो 18 साल के नहीं हो जाते, उन्हें थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ मिलेगा, ये ध्यान रखिए। इतना ही नहीं, अगर ऑर्फन जो हुई है वो लड़की है तो उसकी मैरिज के टाइम पे fifty thousand rupees one time lump sum भी सरकार देगी। अभी अभी कौन से रिनाउंड पेंटर है नॉर्थ ईस्ट से जिनकी डेथ हो गई? तो इनका नाम था चिन्मय रॉय। चिन्मय रॉय 82 इयर्स के थे ये और Tripura से थे, बहुत फेमस थे, ललित कला अकेडमी के मेंबर भी थे। इन्हें बहुत सारे अवार्ड भी मिल चुके थे Tripura सरकार से, जैसे Dhiren Krishna Dev Barman award, Nandlal Basu cultural award वगैरह। तो इनकी डेथ अभी अभी हो गई, इनका नाम था चिन्मय चिन्मय रॉय। अभी अभी बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने हरिभंग फ्रूट ये भेजा प्रधानमंत्री मोदी को और नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स के चार चीफ मिनिस्टर को और बंगाल, वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर को। ये कौन सा फ्रूट है? हरिभंगा। और ये Tripura के चीफ मिनिस्टर को भी भेजा था, उस समय बिप्लब कुमार देव को भी भेजा था। तो ये जो फ्रूट है ये मैंगो है, बांग्लादेश का फेमस मैंगो है हरिभंग। ये बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने गिफ्ट किया था। ये जो मैंगो है काफ़ी टेस्टी है आ, और काफ़ी फ्लैशी होता है ये, ठीक है। फाइबर इसमें उतना ज़्यादा नहीं होता है और इसका वेट होता है 200 से 400 ग्राम। तो ये रंगपुर में ग्रो किया जाता है नॉर्थ बांग्लादेश में और ये गिफ्ट के तौर पे भेजा था शेख हसीना ने बिप्लब कुमार देव को।
आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा विप्लव कुमार देव ने फिर क्या भेजा? जब उन्होंने हरिभंग भेजा तो विप्लव कुमार देव ने जो है उन्हें पाइनएप्पल भेजे थे, ठीक है, अनानास भेजे थे tripura के, गिफ्ट किए थे रिटर्न गिफ्ट के तौर पे, ठीक है। और tripura की गवर्नमेंट ने ऑलमोस्ट 800 केजी जो क्यू वैरायटी है पाइनएप्पल की, वो अगारतला अखौरा चेक पोस्ट के थ्रू सेंड की थी। tripura में दो मेजर वैरायटीज होती हैं पाइनएप्पल की, एक तो क्यू और एक क्वीन। तो ये दो मेजर वैरायटी होती हैं और जो क्वीन वैरायटी है पाइनएप्पल की वो tripura का स्टेट फ्रूट है। तो tripura का जो स्टेट फ्रूट है वो कौन सा है? tripura का स्टेट फ्रूट जो है वो क्वीन वैरायटी है पाइनएप्पल की। पहली tripura की रेजिडेंट कौन है जिन्हें सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में जगह मिली? ये पहली tripura रेजिडेंट है और नॉर्थ ईस्ट से दूसरी वुमेन है जो मिनिस्टर बनी है। इनका नाम है प्रतिमा भौमिक। प्रतिमा भौमिक जो हैं ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं अभी ministry of social justice and empowerment में। तो ये रिपोर्ट करती हैं वीरेंद्र कुमार को जो कैबिनेट रैंक के मिनिस्टर हैं। और ये कहाँ से इलेक्ट हुई थी, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? tripura वेस्ट। ये tripura वेस्ट से लोकसभा मेंबर बनी थी, सेवनटीन्थ लोकसभा में इलेक्ट की गई थी, ठीक है। तो ये नॉर ये tripura की पहली रेजिडेंट है जो सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बनी है और ये सेकेंड वुमेन है नॉर्थ ईस्ट से जो यूनियन मिनिस्टर बनी है। आगे बढ़ते हैं। अभी अभी जो tripura में स्पेक्टेकल मंकी है उसके लिए नेशनल ब्रीडिंग सेंटर कौन सा है? तो ये जो मंकी है स्पेक्टेकल मंकी, जिसे हम चश्मा बंदर या dusky leafy dusky leaf monkey भी बोलते हैं, डस्की लीफ मंकी, उनकी पॉपुलेशन काफ़ी बढ़ रही है। तो इनका आईयूसीएन स्टेटस है एंडेंजर्ड। तो ये एक अच्छी न्यूज़ थी, इसलिए न्यूज़ में थे, क्योंकि इनके 30 साल में, लास्ट 30 इयर्स में पॉपुलेशन 50% डिक्लाइन हो गई थी, लेकिन अब वो फिर से बढ़ रही है। सो इनके लिए जो ब्रीडिंग नेशनल ब्रीडिंग सेंटर है वो है Sepahijala wild life sanctuary. Sepahijala wild life sanctuary ये नेशनल ब्रीडिंग सेंटर है, ये एंडेंजर्ड एनिमल के लिए। और अगर आपसे पूछें कि tripura का स्टेट एनिमल क्या है तो वो है फेरेज लंगूर। फेरेज लंगूर। अभी अभी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने अप्रूव किया है 26% स्टेक वो एक्वायर करेंगे ओएनजीसी tripura पावर कंपनी में। लेकिन कौन सी कंपनी एक्वायर करेगी, किस कंपनी को ये परमिशन दिया है कि वो ओएनजीसी tripura पावर कंपनी में 26% स्टेक एक्वायर करेगी? तो ये परमिशन मिला है गेल को। तो आंसर है gas authority of India limited. ठीक है, gas authority of India limited ये 26% स्टेक एक्वायर करेगी ओएनजीसी Tripura पावर कंपनी में। 10 साल के बाद बांग्लादेश ने जो हिल्सा है उसके एक्सपोर्ट पे जो बैन था उसे हटा दिया है। ठीक है, तो ये क्या है हिल्सा? हिल्सा जो है ये एक फिश है, बहुत पॉपुलर फिश है और 2000 केजी हिल्सा फिश Tripura को एक्सपोर्ट करी बांग्लादेश ने through the integrated check post, Agartala integrated check post. 10 साल के बाद बांग्लादेश ने एक्सपोर्ट करी है ये फिश Tripura को। तो ये काफ़ी फेमस फिश है, राइट, जो Tripura में डेलिकेसी के तौर पे खाई जाती है। Tripura हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? Tripura हाई कोर्ट के चीफ नए चीफ जस्टिस बने हैं इंद्रजीत महंती। तो आंसर है ऑप्शन ए। ये राजस्थान हाई कोर्ट में जज थे, तो अखिल कुरैशी के बाद अब ये बने हैं नए चीफ जस्टिस, ये आपको ध्यान रखना है, इंद्रजीत महंती। महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट अगरतला में जो है उसको एडमिनिस्टर किया जाएगा कमर्शियली अंडर पीपीपी मॉडल, कौन सी कंपनी के द्वारा? तो ये कंपनी है अदानी ग्रुप। 2022 से इसको मैनेज करेगी, इसके ऑपरेशंस को अदानी ग्रुप, राइट। और बहुत सारे एयरपोर्ट हैं जो अभी अदानी ग्रुप जिनको मैनेज कर रहा है, जैसे मुंबई एयरपोर्ट है, गुवाहाटी एयरपोर्ट है, या जो जयपुर एयरपोर्ट है, जयपुर एयरपोर्ट को भी अदानी ग्रुप मैनेज कर रहा है। तो अभी उनमें महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट अगरतला इसको भी मैनेज करेगा अदानी ग्रुप 2022 से। अभी अभी सुख सागर लेक जो खिलपाड़ा Tripura में है, वहाँ पे बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स हैं जिनके डेड बॉडी मिली। तो आपको बताना है ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है? ये गोमाती डिस्ट्रिक्ट में आता है सुख सागर लेक। तो इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं उनके कैरकेसेस मिले थे। Tripura के एक्स सीएम बिप्लब कुमार देव ने अनाउंस किया है कि उनकी जो गवर्नमेंट है वो लता मंगेशकर के नाम पर एक अवार्ड स्टार्ट करेगी। लता मंगेशकर की डेथ हुई थी अभी अभी। लता मंगेशकर को भारत रत्न कब मिला था, किस ईयर में मिला था? लता मंगेशकर को पद्म भूषण मिला था 1969 में, महाराष्ट्र भूषण मिला था 1997 में, भारत रत्न मिला था 2001 में। तो आंसर है 2001। क्या ये पहली फीमेल सिंगर है इंडिया की जिन्हें भारत रत्न मिला? नहीं, ये दूसरी हैं। इनसे पहले एम एस सुब्बुलक्ष्मी को मिला था। एम एस सुब्बुलक्ष्मी को भारत रत्न मिला था। अंडरस्टूड। कितना पैसा Tripura की सरकार खर्च करेगी स्वर्ण जयंती Tripura निर्माण योजना में, जिसमें 50 इयर्स हो गए स्टेटहुड को, उसके बहुत सारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं, उन पे टोटल खर्चा कितना होगा? इसको नाम दिया गया है स्वर्ण जयंती Tripura निर्माण योजना। तो इसमें 1000 करोड़ रुपया खर्च करेगी सरकार।
ये tripura के बजट में भी अनाउंस किया था। Tripura के deputy chief minister Jishnu Dev Varma, उन्होंने बजट प्रेजेंट किया था। तो टोटल बजट कितने का था tripura का? छब्बीस हज़ार आठ सौ तिरानवे करोड़। ये मैं 2022 के बजट की बात कर रहा हूँ लेटेस्ट, ठीक है। एक हज़ार करोड़ खर्चा होगा स्वर्ण जयंती tripura निर्माण योजना में। और ये बजट के कुछ हाईलाइट्स हैं जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें जो रिटायरमेंट एज है Tripura स्टेट राइफल जवान्स की, वो 57 से बढ़ा के 60 कर दी है। और जो सोशल पेंशन मिलती है चार लाख गरीब लोगों को, वो एक हज़ार से बढ़ा के दो हज़ार कर दिया है। फिर कुछ नई स्कीम वगैरह भी हैं, जैसे Tripura industrial investment promotion incentive सौ करोड़ रुपए का खर्चा सरकार इसमें करेगी। महिला सशक्तिकरण अभियान चलाएगी सरकार, जिसमें पचास करोड़ रुपए खर्चा करेगी महिलाओं का सोशल, एजुकेशनल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल एम्पावरमेंट करने के लिए। और जो वुमेन एंटरप्रेन्योर बनना चाहती हैं tripura में, उन्हें तीन परसेंट इंटरेस्ट सबवेंशन मिलेगा, यानी जितना भी वो लोन लेती हैं उस पर तीन परसेंट ब्याज उनमें कम देना पड़ेगा। Tripura का नीति आयोग इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में क्या रैंक था नॉर्थ ईस्ट और हिल स्टेट्स में? ये दूसरी बार आया था ये इंडेक्स नीति आयोग का, दोनों बार टॉप किया था कर्नाटका ने। कर्नाटका ने ओवरऑल टॉप किया था। और नॉर्थ ईस्ट और हिल स्टेट्स में अलग से रैंक निकाली गई थी, इसमें Tripura नाइन्थ नंबर पे था। तो Tripura का रैंक था नाइन्थ, हिमाचल ने टॉप किया था इस इंडेक्स को नॉर्थ ईस्ट और हिल स्टेट्स में। Tripura के कितने सिटी हैं जो स्मार्ट सिटी मिशन का पार्ट है, जो स्मार्ट सिटी बनेंगे? तो सिर्फ एक है और वो है अगारतला, द कैपिटल. और इंडिया में कितने स्मार्ट सिटी बनेंगे टोटल? वन हंड्रेड। Tripura की जो गवर्नमेंट है उन्होंने Tripura industrial investment promotion incentive scheme यानी टिपिस को लॉन्च किया। ये इसकी ड्यूरेशन क्या है स्कीम की? इस स्कीम की ड्यूरेशन है फाइव ईयर्स, फाइव ईयर्स। और जो ट्रांसपोर्ट सब्सिडी मिलेगी इस स्कीम के तहत, पहले दस परसेंट थी, अब उसे बढ़ा के पाँच गुना कर दिया है, अब है फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट। इसमें इस स्कीम में क्या है कि बहुत सारी तरह की सब्सिडी दी जाएंगी कंपनीज को और सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को अगर वो इंडस्ट्री सेटअप करते हैं Tripura में, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट का फिफ्टी परसेंट बियर किया जाएगा सरकार के द्वारा, जो पहले टेन परसेंट किया जाता था। तो इसमें अगर आप इंडस्ट्री लगाते हैं, ये इंडस्ट्रीज इस तरह की होनी चाहिए कि इसमें जो रॉ मटेरियल हो वो लोकल यूज हो, जैसे rubber, bamboo, agriculture and horticulture products, gas, tea, agar oil वगैरह, तो उससे लोकल इकोनॉमी को फ़ायदा होगा। कितना हेल्थ इंश्योरेंस कवरेज है जो Tripura journalist health insurance scheme में पत्रकारों को दिया जाएगा? मतलब Tripura ने एक जो अक्रेडिटेड पत्रकार हैं उनके लिए हेल्थ इंश्योरेंस स्टार्ट किया है, तो ये तीन लाख रुपए का होगा और ये एटी ट्वेंटी बेसिस पे होगा। एटी परसेंट खर्चा इसमें सरकार, एटी परसेंट एक्सपेंसेस सरकार बियर करेगी और सिर्फ ट्वेंटी परसेंट जो होगा वो बेनिफिशियरी को बियर करना है, ठीक है। इसमें इक्कीस से पैंसठ साल के बीच में उम्र होनी चाहिए पत्रकार की।
यूनियन मिनिस्टर फाइनेंस और कॉर्पोरेट अफेयर निर्मला सीतारमन ने इनॉग्रेट करा अभी अभी मोहनपुर सब स्टेशन tripura में। तो ये कौन सी कंपनी ने कंस्ट्रक्ट किया है? ये कंस्ट्रक्ट किया है power grid corporation of India limited, जो कि एक महारत्ना कंपनी है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर काम करती है। आपको बताना है मुख्यमंत्री युवा योगायोग योजना जो tripura ने स्टार्ट करी है, इसमें क्या प्रोवाइड किया जाएगा? तो इसमें स्मार्टफोन जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे और इसमें 2022 फाइनेंशियल ईयर में 5000 रुपये का ग्रांट सरकार ने रखा था। 15,000 फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट हैं tripura के, अगर वो स्मार्टफोन खरीदना चाहते हैं तो 5000 तक का ग्रांट सरकार उन्हें देगी। इसका नाम है मुख्यमंत्री युवा योगायोग योजना और इससे स्टूडेंट जो है मोबाइल फ़ोन खरीद के वो पढ़ पाएंगे, स्मार्ट स्टडी कर पाएंगे, डिजिटल स्टडी कर पाएंगे। Tripura की सरकार डेटा सेंटर पॉलिसी लेकर आई है। इसमें अगर आप कोई कैपिटल इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको कितनी सब्सिडी दी जाएगी? डेटा सेंटर पॉलिसी, तो याद रखिए आपको 30% तक की इसमें सब्सिडी दी जाएगी। ठीक है, 30% सब्सिडी दी जाएगी कैपिटल इन्वेस्टमेंट पे और 30% सब्सिडी आपको दी जाएगी इंटरनेट यूसेज के ऊपर भी। इसके अलावा और भी चीज़ें हैं, जैसे 50% डिस्काउंट आपको मिलेगा रेंट पे, जो भी रेंट आप पे करेंगे उस पर 50% आपको डिस्काउंट मिलेगा अप टू 12 लाख पर एनम। 12 लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए टोटल ये 50% अमाउंट। और तो ये भी ध्यान रखना है कि स्टेट गवर्नमेंट जो लीज है लॉन्ग टर्म, अगर आप 30 साल के लिए किराए पे लेते हैं तो आपको ये रेंट पे 50% ऑफ देगी, और अगर आप इंटरनेट यूज़ करते हैं तो 30% उस पर सब्सिडी देगी, और जो भी आप कैपिटल इन्वेस्टमेंट करेंगे उस पर भी आपको 30% सब्सिडी देगी। हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट की आयुष्मान भारत योजना है, इसके तहत जो पहला फ्री ओपन हार्ट सर्जरी है वो परफॉर्म किया गया tripura के Agartala government medical college and GB Pant hospital में। आयुष्मान भारत में कितना हेल्थ इंश्योरेंस होता है पर पर्सन पर ईयर? तो ये होता है 5 lakh per family per year. ये पर फैमिली पर ईयर है, 5 लाख तक कवरेज दी जाती है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, जिसे हम आयुष्मान भारत भी बोलते हैं। Tripura की जो सरकार है Tripura टी डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, वो टी म्यूजियम बनाएगा। ये दुर्गाबारी टी एस्टेट में बनेगा। ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है? दुर्गाबारी टी एस्टेट। दुर्गाबारी जो टी एस्टेट म्यूजियम बनेगा यहाँ पे, वो वेस्ट Tripura में बनेगा, west Tripura district, Agartala city के एकदम बाहर। सो आंसर है वेस्ट Tripura डिस्ट्रिक्ट। और इंडिया में जो टी प्रोडक्शन होता है उसमें जो नंबर 1 राज्य है वो है असम।
Tripura में नया लोकायुक्त किसे अपॉइंट किया गया अभी अभी? Tripura में मिस्टर कल्याण नारायण भट्टाचार्य, इन्हें नया लोकायुक्त अपॉइंट किया गया है। इन्हें तीन साल के लिए अपॉइंट किया गया है। Tripura में जो लोकायुक्त एक्ट आया था वो 2008 से फोर्स में है और 2012 में पहला लोकायुक्त अपॉइंट किया गया था Tripura में। ये थर्ड लोकायुक्त हैं Tripura के कल्याण नारायण भट्टाचार्य। पहले लोकायुक्त कौन थे? प्रदीप कुमार सरकार। Tripura का पहला इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम ये बन रहा है नरसिंहगढ़ में। नरसिंहगढ़ कहाँ पे है? नरसिंहगढ़ अगारतला सिटी से 12 किलोमीटर दूर है, वेस्ट Tripura डिस्ट्रिक्ट में। सो आंसर है वेस्ट Tripura डिस्ट्रिक्ट। 185 करोड़ रुपीस का खर्चा आएगा। बीसीसीआई ने जो अमाउंट दिया है वो है 185 करोड़। इसमें 22,000 लोग बैठ पाएंगे। और याद रखिए सबसे बड़ा जो क्रिकेट स्टेडियम है इंडिया का वो है नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम, मोटेरा, अहमदाबाद। Tripura की रैंक क्या थी आईपीएफ स्मार्ट पुलिसिंग इंडेक्स में 2021? तो Tripura की रैंक इसमें थी 19। Tripura 19 नंबर पे रहा। आंध्र प्रदेश ने टॉप किया आईपीएफ स्मार्ट पुलिसिंग इंडेक्स में और सेकंड था तेलंगाना। नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी बनेगी Tripura में, तो वो कहाँ पे बनेगी? नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी बनेगी, 50 करोड़ का खर्चा आएगा और ये अगारतला में बनेगी। सो आंसर है ऑप्शन ए, अगारतला। Tripura के किस डिस्ट्रिक्ट में वल्चर कंजर्वेशन और आर्टिफिशियल ब्रीडिंग सेंटर बनेगा? वल्चर्स की जो डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन है उसको रेस्टोर करने के लिए तो Tripura के फॉरेस्ट्री डिपार्टमेंट ने अनाउंस करा है कि खोवई में ये बनेगा। ठीक है, खोवई में एक जगह आती है पद्मा बिल, वहां पे ये बनेगा। यहाँ पे वल्चर जो हैं उनकी आर्टिफिशियल जो ब्रीडिंग है वो करवाई जाएगी। और वल्चर की पॉपुलेशन जो डिक्लाइन हुई थी वो एक ड्रग के कारण हुई थी जिसको बोलते हैं डिक्लोफेनेक। अभी अभी Tripura में कौन है जिन्हें प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार मिला? इन्होंने दो artificial intelligence based mobile app बनाए हैं इस लड़की ने। इसका नाम है पुहाबी चक्रवर्ती। पुहाबी चक्रवर्ती 15 साल की लड़की है, ये क्लास 10 में पढ़ती है, केंद्रीय विद्यालय एनआईटी अगरतला कैंपस। और ये कराटे और किक बॉक्सिंग में ब्लैक बेल्ट भी है। ठीक है, इन्होंने ऐप बनाया है, एक का नाम है athlete X for the Atmanirbhar athlete. तो ये इन्होंने ऐप बनाया है मेनली और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर ये बेस्ड है। इसके अलावा इन्होंने एक स्पायरोमीटर भी बनाया है, इसके लिए इन्हें मिला प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कारम। Tripura में बीजू फेस्टिवल कौन सी कम्युनिटी सेलिब्रेट करती है? ये 13 अप्रैल को हर साल सेलिब्रेट किया जाता है बीजू फेस्टिवल। ये चकमा कम्युनिटी का फेस्टिवल है। ठीक है, और बीजू जो फेस्टिवल है बंगाली कैलेंडर के लास्ट डे, चैत्र संक्रांति जिसे बोलते हैं, उसके लास्ट डे पे सेलिब्रेट किया जाता है। ये हार्वेस्ट फेस्टिवल है मेनली एक। और फर्स्ट जो रेन्स होती हैं एग्रीकल्चरल सीजन में उसको सेलिब्रेट करता है ये। तो ये 13 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है।
जो ऑरेंज फेस्टिवल है, जम्पुई हिल्स, ये काफ़ी फेमस हैं ऑरेंज फेस्टिवल के लिए। ये हाईएस्ट हिल रेंज है tripura की, जम्पुई हिल्स। ये कहाँ पे आती हैं जम्पुई हिल्स? जम्पुई हिल्स जो हैं ये पड़ती हैं नॉर्थ tripura में, नॉर्थ tripura में, ध्यान रखिए। तो काफ़ी न्यूज़ में आई थी अभी अभी। और यहाँ पे कौन रहते हैं मेनली? यहाँ पे लुशाइज रहते हैं ट्राइब्स, और रेयांग्स भी यहाँ पे रहते हैं। इसकी जो हाईएस्ट पीक है वो है बैटलिंग चिप, बैटलिंग चिप, ये इनकी हाईएस्ट पीक है। संगरई फेस्टिवल tripura में सेलिब्रेट किया गया, कौन सी कम्युनिटी के द्वारा किया गया? ये जो फेस्टिवल है ये मॉग कम्युनिटी सेलिब्रेट करती है tripura में संगरई फेस्टिवल, और न्यू ईयर वेलकम करने के लिए सेलिब्रेट किया जाता है। इसमें जो ये कम्युनिटी है वो एक पेड़ है जिसे बोलते हैं काल पतरू, उसे अपने हेड पर रखती है और हेड पर रख के डांस करती है। इसको विश यील्डिंग ट्री भी बोलते हैं, यानी ये आपकी मनोकामना पूरी करता है। फिर संगरई जो फेस्टिवल है वो भी सेलिब्रेट किया जाता है, डांस होता है संगरई डांस, वो भी यहाँ पे किया जाता है। जो 19 ट्राइब्स हैं tripura के उनमें से एक है सोंगरई। और संगरई जो पीपल होते हैं, जो मॉग कम्युनिटी होती है, मतलब जो संगरई फेस्टिवल मनाती है, वो बुद्धिज्म के फॉलोअर्स होते हैं। ये मेनली सबरूम और बेलोनिया साउथ tripura में रहते हैं। अभी अभी tripura में एक्सकवेशन किया गया जगन्नाथ डिघी में, ठीक है। यहाँ पे दो पुराने मूर्तियां मिली हैं एक्सकवेशन में। तो आपको बताना है कि ये कौन से सिटी में है, कौन से सिटी में है जगन्नाथ डिगी। तो ये एक लोकल रिलीजियस वाटर बॉडी है tripura के उदयपुर सिटी में। तो आंसर है उदयपुर, जगन्नाथ डिगी। और सेवनटीन सेंचुरी में ये कभी बनवाया गया था जब उदयपुर को रंगमती बोलते थे, रंगमती। तो दो आइडल मिले हैं भगवान विष्णु के यहाँ जगन्नाथ डिगी में। तो ये विप्लव कुमार देव ने भी काफ़ी मेंशन किया था, तो एग्जाम में आ सकता है। tripura की क्या रैंक है ई पंचायत पुरस्कार में? tripura को कैटेगरी टू में रखा गया है, तो कैटेगरी टू में फर्स्ट प्लेस मिला tripura को, सेकंड प्लेस था असम और थर्ड प्लेस था सिक्किम, ई पंचायत अवार्ड्स। और स्टेट कौन सा था जिसने टॉप किया? कर्नाटका विनर था स्टेट्स में नंबर वन, सेकंड पे था छत्तीसगढ़। tripura का कौन सा शहर है जो ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में इलेवेंथ रैंक पे रहा छोटे शहरों में, यानी इलेवेंथ मोस्ट लिवेबल सिटी है ये इंडिया में, रहने लायक जो शहर है छोटे उनमें इलेवेंथ नंबर पे है ये। ये कौन सा शहर है? तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे अच्छा शहर है इंडिया में रहने के लिए छोटा शहर शिमला और बड़ा शहर है बेंगलोर, ठीक है। तो अगर मैं इसमें tripura की बात करता हूँ तो tripura का जो शहर सबसे अच्छा है रहने के लिए वो अगारतला है, और अगारतला पूरे इंडिया में इलेवेंथ नंबर पे आता है सबसे अच्छे रहने लायक शहरों में।
और अगारतला का म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स में रैंक आया fifty first. Municipal performance index बताता है कि वहाँ जो म्युनिसिपैलिटी है या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन उनका परफॉर्मेंस कैसा है। अगारतला का परफॉर्मेंस इंडिया में 51 नंबर पे रहा। लीड्स इंडेक्स आया है सरकार का लेटेस्ट 2021 के लिए। इसमें Tripura का रैंक क्या है नॉर्थ ईस्ट और हिली स्टेट में। लीड्स इंडेक्स लॉजिस्टिक्स बताता है, इसको गुजरात ने टॉप किया है। तो लीड्स इंडेक्स जो है इसको ministry of commerce and industry ने रिलीज करा है अर्नस्ट एंड यंग के साथ मिलकर। Tripura इसमें फोर्थ नंबर पे है among the north east and hilly states. ये गुजरात ने टॉप किया है। और नॉर्थ ईस्ट और हिमालयन स्टेट जो हैं उसमें ये जम्मू कश्मीर ने टॉप किया है। जम्मू कश्मीर के बाद सिक्किम, फिर मेघालय और Tripura फोर्थ नंबर पे था। Tripura का फूड सेफ्टी इंडेक्स में क्या रैंक था? फूड सेफ्टी इंडेक्स को गुजरात ने टॉप किया था और Tripura को इसमें छोटे स्टेट्स में रखा गया था और यहाँ पे Tripura का रैंक था सेवंथ। इसको गोवा ने टॉप किया among the small states and north eastern states. अभी अभी बैम्बू और केन डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट जो है Tripura का, उन्होंने north east centre of technology application और रीच यानी नेक्टार के साथ मिलकर देश का पहला बैम्बू से बनने वाला क्रिकेट बैट बनाया है। तो ये जो BCDI है, bamboo and cane development institute, ये Tripura में कहाँ पे है? Bamboo and cane development institute ये कैपिटल अगारतला में है, राइट। तो इन्होंने नेक्टार के साथ मिलकर क्रिकेट बैट बनाया है बैम्बू से। ये इंडिया का पहली बार है कि क्रिकेट बैट बना है। और ये कौन से बैम्बू से बना है? इसको बोलते हैं कना कैच। कना कैच ये लोकल बैम्बू है जिसका इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। कना कैच का इस्तेमाल किया गया है। और ये जो प्रोजेक्ट है, डॉक्टर अभिनव कांत ये चेयरमैन है BCDI nectar के, तो उन्होंने लीड किया था इस प्रोजेक्ट को। अंडरस्टूड। Tripura का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसको आज़ादी से अंत्योदय तक कैंपेन के लिए सिलेक्ट किया गया है? आज़ादी से अंत्योदय तक जो कैंपेन है इसमें 75 डिस्ट्रिक्ट्स में ये चलेगा। ये 75 डिस्ट्रिक्ट्स वो हैं जो किसी न किसी फ्रीडम फाइटर से एसोसिएटेड हैं। तो Tripura का जो डिस्ट्रिक्ट इसमें होगा वो है west Tripura district. West Tripura district से दो फ्रीडम फाइटर थे, एक तो मनोरमा बनर्जी और एक प्रमोद बनर्जी, ठीक है, मनोरमा बनर्जी एंड प्रमोद बनर्जी। आज़ादी से अंत्योदय ये 90 डेज तक ये कैंपेन चलेगा। और one district one product scheme Tripura में भी लॉन्च कर दी गई है। इसमें हम हर स्टेट का एक डिस्ट्रिक्ट उसको एक प्रोडक्ट के साथ जोड़ रहे हैं। तो आप इसमें देख सकते हैं धलाई जो है उसको हम मल्टीपल फ्रूट प्रोसेसिंग के साथ, गोमती को भी फ्रूट प्रोसेसिंग, फिर खोवई को हम इसमें राइस बेस्ड जो प्रोडक्ट्स हैं उनके साथ जोड़ रहे हैं, पफ्ड राइस, कीरा, स्नैक्स वगैरह। नॉर्थ Tripura को टी प्रोडक्ट्स, सैफाई जिला को dairy based products, south Tripura को बेकरी प्रोडक्ट्स, उनाकोटी को multiple food processing, west Tripura को बेकरी प्रोडक्ट्स। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ सकते हैं कि एक पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट को कौन से प्रोडक्ट के साथ जोड़ रहे हैं।
Tripura का एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में क्या रैंक था? एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स को गुजरात ने टॉप किया, ठीक है। ये बिल्कुल लेटेस्ट इंडेक्स है, निर्यात तत्परता सूचकांक एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस दिखाता है, तो इसको इंडेक्स को गुजरात ने टॉप किया था और Tripura इसमें ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पे आया था। आप यहाँ पे देख सकते हैं गुजरात इसमें नंबर वन था और गुजरात के बाद जो सेकंड नंबर पे इसमें था वो था महाराष्ट्र। Tripura का रैंक क्या था? हाईएस्ट बैम्बू बेयरिंग एरिया अगर मैं इंडिया का देखूं, यानी इंडिया में जो बैम्बू कल्टीवेशन की जाती है उसके मामले में Tripura कौन से नंबर पे आता है? तो Tripura थर्टीन नंबर पे आता है। इंडिया में सबसे ज़्यादा, मतलब पूरे इंडिया की अगर बात करूं तो 15 मिलियन हेक्टेयर ज़मीन पे बैम्बू कल्टीवेशन किया जाता है। सबसे ज़्यादा ये मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में 1.84 मिलियन हेक्टेयर। दूसरे नंबर पे अरुणाचल प्रदेश है और Tripura थर्टीन नंबर पे है। यहाँ पे आप टेबल भी देख सकते हैं, तो Tripura हाईएस्ट मध्य प्रदेश है इसमें, उसके बाद अरुणाचल है और Tripura जो है वो इसमें थर्टीन नंबर पे है। अरुणाचल के बाद तीसरे नंबर पे महाराष्ट्र है 1.35 मिलियन हेक्टेयर, फिर ओडिशा है 1.12 और ये एकदम लेटेस्ट है। फिर India state of forest report में एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अगर मैं परसेंटेज एरिया के हिसाब से बात करूं तो Tripura में फॉरेस्ट कवर कितना है, यानी पूरे Tripura का कितने परसेंट हिस्सा फॉरेस्ट कवर है according to the latest India state of forest report. तो ये है 73.64%। 73.64% एरिया जो है Tripura का वो वो फॉरेस्ट है। अंडरस्टूड? और ये आप याद रख सकते हैं। यहाँ पे आप ये देख भी सकते हैं कि forest cover north east states का कंपैरिजन इसमें किया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस स्टेट में कितना uh, जो एरिया है वो फॉरेस्ट कवर है, ठीक है। और ये परसेंटेज के हिसाब से भी आप देख सकते हैं। तो अगर आप परसेंटेज के हिसाब से देखेंगे तो सबसे ज़्यादा मिजोरम में है, 84.53% यहाँ का जो लैंड है वो फॉरेस्ट है, 84.53, राइट। उसके बाद है 79.33 अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद है सेवेंटी सिक्स मेघालय, फिर है 74.34 मणिपुर। तो Tripura में 73.64% जो ज़मीन है वो फॉरेस्ट है। और ये तो परसेंटेज की बात हो गई। अगर मैं टोटल एरिया की बात करूं तो नॉर्थ ईस्ट में सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट है अरुणाचल प्रदेश में, 66,431 स्क्वायर किलोमीटर। तो ये था हमारा Tripura के करंट अफेयर। पूरे 16 महीने के करंट अफेयर इस एक वीडियो में बनाए हैं मैंने Tripura के लिए। अगर आ, कोई आ, ऐसी चीज़ है इसमें जो आपको समझ में नहीं आई है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। और मेरी पूरी कोशिश रही कि बहुत ही ज़्यादा एक होलसम और होलिस्टिक, काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो है अपने आप में। ये वीडियो अगर आपने देख लिया तो फिर आप Tripura में तो एटलीस्ट बहुत ज़्यादा exam में कॉन्फिडेंट फील कर सकते हैं। इस वीडियो को बनाने में मैंने एक महीने से ज़्यादा लिया है, बहुत सारे ऑथेंटिक न्यूज़पेपर्स, मैगजीन्स, सरकारी डॉक्यूमेंट्स रेफ़र किए हैं। तो मेरे बस यही रिक्वेस्ट आपसे रहेगा कि वीडियो को पूरा देखें और अपने tripura में जो आपके दोस्त रहते हैं उनके साथ भी शेयर करें। मैं सारे नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट्स हैं वो कवर कर रहा हूँ और अगर आप चाहते हैं कि tripura का कोई ऐसा टॉपिक है जिसमें मैं और वीडियो बनाऊं तो वो भी आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। मिलते हैं फिर studyiq के बाकी वीडियोस में। Keep watching your favourite channel Study IQ. Thank you for watching Study IQ.